नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपना चैनल जिसका नाम है Kewal Exam. इसमें हम रैपिड फायर सीरीज स्टार्ट किए हुए हैं, जिसमें हम यूपी RO/ARO और UPPCS के लिए जो है वन लाइनर फैक्ट पढ़ रहे हैं, जो पिछले प्रश्न आ चुके हैं या जो भी प्रश्न पॉलिटी से रिलेटेड अब तक के प्रश्न आए हुए हैं यूपी से किसी भी संबंधित परीक्षाओं में, उसका सिर्फ हम एक अवलोकन कर रहे हैं, उसको एक बार जल्दी से पढ़ रहे हैं। ये एक थोड़ा मैराथन क्लास होगी। रीज़न इसका ये होगा कि हम कोशिश करेंगे एक ही वीडियो में सारे जितने अब तक के फैक्ट आए हैं उनको कंप्लीट कर लिया जाए, तो इसीलिए यह सीरीज़ जो होगी बहुत ही रैपिड फायर सीरीज़ होगी। अ, एक मिनट दीजिए, मैं थोड़ा इसको सेट कर लूँ। हाँ, सही दिख रहा है। एक और जूम कर सकते हैं। नहीं नहीं, अब जूम करेंगे तो हाँ, अब सही दिख रहा है, उत्तर सही दिख रहे हैं। हाँ, तो जो मैं कह रहा था, ये एक रैपिड फायर सीरीज होगी। इसमें जल्दी से जल्दी हम अब तक के जितने भी प्रश्न आए हुए हैं पॉलिटी से उसको देखेंगे, उसके सिवा और कुछ नहीं देखेंगे, क्योंकि हमारा जो बैक ईयर में जितने भी क्वेश्चन आए हैं अगर वो हम पढ़ के जाते हैं तो निश्चित उसमें से 3 से 4 क्वेश्चन हमें मिल ही जाते हैं। ये पॉलिटिक्स सेक्शन है, थोड़ा लंबा हो सकता है। इससे पहले मैंने ज्योग्राफी मतलब कि वर्ल्ड ज्योग्राफी और उत्तर प्रदेश स्पेशल मैंने दो चीज़ें बना चुका हूँ। आज मैं तीसरा स्टार्ट करने जा रहा हूँ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को, और जल्दी से उसको ख़त्म करेंगे 2 घंटे में कि आप जल्दी ज़्यादा जल्दी से जल्दी इसको और ज़्यादा से ज़्यादा क्विक रिवीजन कर सकें। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। पहला है क्वेश्चन है, भारत की संविधान सभा का परामर्शदाता थे कौन थे? B N Rao. अधिनियम जिसके द्वारा ब्रिटिश संसद ने चाय और चीनी के साथ व्यापार को छोड़कर ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ व्यापारिक एकाधिकार समाप्त कर दिया था, वो था 1813 का चार्टर अधिनियम। ब्रिटिश भारत 1937 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का मंत्रिमंडल नहीं बना और नहीं बना बंगाल और पंजाब में। अधिनियम जिसके द्वारा भारत परिषद यानी इंडियन काउंसिल को समाप्त किया गया वह था 1935 का अधिनियम। उन्नीस सौ सॉरी सत्रह सौ तिहत्तर में रेगुलेटिंग एक्ट के तहत बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल नियुक्त किया गया किसे? वॉरेन हेस्टिंग को 1774 में। वह एक्ट जिसके द्वारा बंगाल यानी कलकत्ता में उच्चतम न्यायालय की स्थापना की गई वह था उन्नीस सॉरी सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट।
हम फिलहाल संविधान निर्माता सभा के सभा में जाने के निर्णय के अलावा अन्य किसी बात से बंधे नहीं हैं। उपयुक्त कथन किसका है? एम एन जिन्ना का है, याद रखिएगा। भारतीय राजनीतिक प्रणाली को कहा जाता है अर्ध संघात्मक प्रणाली कहा जाता है। 1935 के अधिनियम के तहत कराए गए विधानसभा चुनाव में कांग्रेस ने पूर्ण बहुमत नहीं प्राप्त किया था, बंगाल में पूर्ण बहुमत प्राप्त नहीं किया था। ब्रिटिश सरकार का अधिनियम, ब्रिटिश सरकार का अधिनियम जिसने पहली बार भारत में शिक्षा में एक लाख रुपए खर्च किए थे, वो कब हुआ था? उन 1813 का चार्टर अधिनियम था। भारतवासियों को अपने देश के प्रशासन में कुछ हिस्सा लेने संभव बनाने वाला अधिनियम कब लाया गया? ये लाया गया आपका 1833 का चार्टर एक्ट था। केंद्र में द्विसदनीय विधायिका की व्यवस्था कब की गई? ये 1919 के अधिनियम के द्वारा की गई। एक संघीय व्यवस्था और केंद्र में द्वैत शासन भारत में लागू किया गया कब? 1935 में ये अधिनियम लाया गया कि एक संघीय व्यवस्था होगी और केंद्र में द्वैत शासन होगा। ये कब का है? ये 1935 के अधिनियम में। वह अधिनियम जिसके फलस्वरूप बर्मा भारत से अलग हुआ हुआ था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 का। एक भारत शासन अधिनियम 1935 में स्वीकार किया हुआ महत्वपूर्ण और स्थायी अवयव नहीं है, वह क्या है? देश के लिए लिखित संविधान। भारत में स्थानीय स्वायत्तता शासन का जनक माना जाता है किसे? लॉर्ड रिपन को। स्थानीय स्वशासन का जनक किसे माना जाता है? लॉर्ड रिपन को। भारतीय संविधान के वृहत होने का कारण क्या है? इसमें संघ और राज्य सरकार का संविधान। पंडित जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में अंतरिम सरकार का गठन किया गया कब? सितंबर 1946 को किया गया, याद रखिएगा। भारत को एक संविधान देने का प्रस्ताव संविधान सभा द्वारा पारित किया गया कब? 22 जनवरी 1947 को। भारतीय संविधान का प्रारूप सबसे पहले तैयार किया था बी एन राव ने किया था। अब देखेंगे संविधान सभा का गठन, कार्यप्रणाली एवं विभिन्न समितियां जो बनी थी उनके बारे में। भारत के संविधान सभा की अंतिम बैठक की सही तिथि क्या थी? 24 जनवरी 1950। संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। भारत के संविधान सभा के पहले अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। भारतीय संविधान सभा के प्रथम दिन के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? वो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ने की थी। उन्नीस सौ में यह घोषणा की सांप्रदायिक एवं अन्य समस्याओं के न्याय संगत समाधान का एकमात्र तरीका संविधान सभा ही है। यह कथन किसका है? महात्मा गांधी का। भारत के संविधान सभा का गठन किया गया कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत किया गया। संविधान सभा का पहला सत्र हुआ 9 दिसंबर 1946। इसी समय डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा अस्थायी सदस्य चुने गए थे। फिर आता है 11 दिसंबर 1946 का दिन, उसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद स्थायी सदस्य मतलब स्थायी अध्यक्ष चुने जाते हैं। भारत संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार नियुक्त किया गया डॉक्टर बी एन राव को। भारतीय संविधान का प्रथम प्रारूप तैयार किया था बी एन राव ने। संविधान निर्माता परिषद में झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा अंकित किया, किया गया कब? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। भारत को एक संविधान देने का प्रस्ताव संविधान सभा द्वारा पारित किया गया कब? 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को। भारत के संविधान के निर्माण में संविधान सभा को समय कितना लगा? दो वर्ष ग्यारह महीने अट्ठारह दिन। भारतीय संविधान के विषय में यह कथन कि भारतीय संविधान अधिक कठोर तथा अधिक लचीले के मध्य एक अच्छा संतुलन स्थापित करता है, ये किसने बोला था? केसी व्हीलर ने बोला था। संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस भारत था, यह कथन किसका किसका है? आप देखेंगे ऑस्टिन का कथन है। भारतीय संविधान सभा में महिला सदस्य की संख्या कितनी थी? पंद्रह थी। अब संविधान द्वारा विदेशी प्रावधान जो जो कहाँ से लिए गए वो देख लेते हैं। स्रोत और प्रावधान उस देश के, आयरलैंड से नीति निर्देशक तत्व, जर्मनी से आपातकालीन उपबंध, संयुक्त राज्य अमेरिका से वित्तीय आपात, ब्रिटेन से संसदीय व्यवस्था। भारतीय संविधान के अनुसार अवशिष्ट शक्तियां केंद्र में निहित है, यह लिया गया है कनाडा के संविधान से। भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों को लिया गया है संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से। संसद अवशिष्ट शक्ति पर कानून बना सकता है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 248 के तहत लिखा है। भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्व को लिया गया है आयरलैंड के संविधान से। भारत में संघात्मक व्यवस्था प्रभावित है किससे? कनाडा से। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों का विचार कहाँ से आया? रूस से। वह देश जहाँ राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री राज्य के प्रमुख प्रतीक हैं वो है ब्रिटेन। भारत में संघ राज्य संबंध में समानता पाई जाती है कनाडा के संविधान तथा भारत सरकार अधिनियम 1935 का। अब प्रतीक, राष्ट्रीय प्रतीक जो वो देख लेते हैं। संविधान सभा ने राष्ट्रीय गीत को अपनाया 24 जनवरी 1950 को। अब संविधान की प्रस्तावना, उद्देश्य का विषय वस्तु एवं महत्व देख लेते हैं क्या है। वह शब्द जो भारतीय संविधान की प्रस्तावना में उल्लेखित नहीं था वो है संघीय।
गोलकनाथवाद कब आया? 1967 में। चौबीसवां संविधान संशोधन कब हुआ? 1971 में। केशवानंद भारती आया केस 1973 में। बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम कब आया? 1976 में। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में किसी भी नागरिकों को न्याय प्रदान करने की व्यवस्था की गई है, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक, मतलब कि तीन प्रकार के न्याय हैं और तीनों का क्रम याद रखिएगा। संविधान की मूल संरचना की अवधारणा सर्वोच्च न्यायालय द्वारा प्रतिपादित की गई है, किसमें? केशवानंद भारती केस में। वह उद्देश्य जो भारत के संविधान की प्रस्तावना में वर्णित नहीं है वो है आर्थिक स्वतंत्रता। इंडिया अर्थात भारत राज्यों का संघ होगा। भारतीय संविधान यूनियन शब्द देश के संविधान से ग्रहण किया गया वो है संयुक्त राज्य अमेरिका के। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में वर्णित नहीं है आर्थिक स्वतंत्रता। उच्चतम न्यायालय ने धारणा प्रस्तुत की है कि उद्देशिका संविधान का भाग है, किसमें बोला है? बम्बई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया केस में। भारत के संविधान में उद्देशिका का विचार लिया गया कब? यूएसए के संविधान से। भारतीय संविधान में संविधान की आत्मा कहलाता है क्या? उद्देशिका। भारत को धर्मनिरपेक्ष राज्य वर्णित करता है संविधान की प्रस्तावना। भारत के संदर्भ में धर्मनिरपेक्ष शब्द का सही भाव व्यक्त करता है। भारत में कोई, भारत में राज्य का कोई धर्म नहीं है। भारतीय संविधान के उद्देश्यों को प्रतिबंधित करता है संविधान की प्रस्तावना। भारतीय संविधान की प्रस्तावना का भाग नहीं है राजनीतिक। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में उल्लेखित नहीं है धार्मिक न्याय। भारतीय संविधान का दर्शन नहीं है साम्यवादी राज। भारत के संविधान की प्रस्तावना का भाग है योजनाबद्ध विकास से संबंधित। अब छठवां टॉपिक क्या है? संविधान में अनुच्छेद, अनुसूची और विभिन्न भाग। राजभाषा किस भाग में है? सत्रह में है। संघ राज्य क्षेत्र किसमें है? आठ में है। अनुसूचित जाति और जनजाति भाग दस में है। अधिकरण भाग चौदह का में है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद जो एक संघ लोक सेवा आयोग तथा प्रत्येक राज्य के लिए लोक सेवा आयोग की नियुक्ति करता है वह है अनुच्छेद 315। संविधान का भाग 15 देखेंगे तो निर्वाचन से है, भाग 17 राजभाषा से है, भाग 18 आपात उपबंध से है और भाग 20 संविधान संशोधन से है। तीन सौ अड़सठ आएगा इसमें, ध्यान रखिएगा। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जो भारत को राष्ट्रपति को क्षमादान का अधिकार देता है वह कौन है? बहत्तर है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद से उच्चतम न्यायालय ने जीविका का अधिकार, जीविका का अधिकार, निजता का अधिकार, सम्मान का अधिकार एवं सुनवाई का अधिकार निकाला है अनुच्छेद 21 से। भारतीय संविधान की छठी अनुसूची में प्रदत्त स्वायत्त जिला परिषद की व्यवस्था उत्तर पूर्व राज्य में लागू नहीं नहीं होती है कहाँ? नागालैंड में। सामूहिक उत्तरदायित्व के सिद्धांत का प्रतिपादन भारतीय संविधान के अनुच्छेद में संहिताबद्ध किया गया है, अनुच्छेद पचहत्तर तीन में। सामूहिक उत्तरदायित्व का अनुच्छेद जो जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता का संरक्षण देता है, अनुच्छेद 21। वह अनुच्छेद जिसमें निर्वाचन आयोग का प्रावधान है 324। भारत के संविधान की वह अनुसूची जिसमें दल बदल विरोधी अधिनियम है, दसवीं अनुसूची। भारत के संविधान के भाग नौ एक में क्षेत्रों में स्थानीय स्वशासन की इकाइयों को संवैधानिक आधार प्रदान किया है, कहाँ? शहरी क्षेत्र में। केवल नौ होता तो ग्रामीण हो जाता। संविधान का वह अनुच्छेद जिसके अंतर्गत संसद के दोनों सदनों की संयुक्त अधिवेशन का प्रावधान है 108 में। भारत के संविधान की अनुसूची में तीन तीन विविध सूचियों का प्रावधान है अनुच्छेद सात में। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जो आकस्मिक निधि पर संबंधित है वो आप देखेंगे 267 है। तो आकस्मिक निधि किसमें है? वो आर्टिकल 267 में है, याद रखिएगा। न्यायपालिका व कार्यपालिका का पृथक्करण अनुच्छेद 50 में है। अनुसूचित जातियों तथा अनुसूचित जनजातियों के शैक्षणिक तथा आर्थिक हितों की अभिवृद्धि किसमें है? छियालीस में है। ग्राम पंचायतों का गठन और उन्हें स्वयं शासन की इकाई के रूप में कार्य करने की योजना अनुच्छेद 40 में है। अनुच्छेद बावन भारत का एक राष्ट्रपति होगा। अनुच्छेद इक्यावन मौलिक कर्तव्य। फिर देखेंगे आप एक सौ चौवन राज्य की कार्यपालिकी शक्ति, एक सौ पैंसठ राज्य का महाधिवक्ता है। समानता का अधिकार चौदह से अट्ठारह, शोषण के विरुद्ध अधिकार तेईस से चौबीस, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार पच्चीस से अट्ठाईस, सांस्कृतिक एवं शैक्षणिक स्वतंत्रता का अधिकार उनतीस और तीस है। वह अनुच्छेद जो राष्ट्रपति को क्षमा की शक्ति देता है वह कौन सा है? बहत्तर। भारतीय संविधान में संघ राज्य क्षेत्र इसमें है? भाग नौ में है। भारत के संविधान में, सॉरी भाग ग्यारह है, नौ नहीं भाग ग्यारह है। भारत के संविधान में त्रिस्तरीय पंचायतों की व्यवस्था किसमें है? भाग नौ में है। तृतीय अनुसूची शपथ या प्रतिज्ञान के प्रारूप में। चौथी अनुसूची आप देखेंगे राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों के लिए राज्यसभा में में स्थान का आवंटन के लिए। सातवीं अनुसूची देखेंगे तो संसद और राज्य विधानमंडल द्वारा बनाई जाने वाली विधियों की सूची है। आठवीं अनुसूची भाषाओं से संबंधित है। आप याद रखिए तीसरी अनुसूची किससे है? शपथ के लिए है। चौथी संघ राज्य क्षेत्रों के लिए राज्यसभा में स्थान के आवंटन के लिए है।
सातवीं देखेंगे तो संसद और राज्य विधानमंडल द्वारा बनाई जाने वाली विषयों की सूची की आठवीं भाषाओं भाषाओं से संबंधित है। पहले हमारे संविधान में चौदह भाषा थी, वर्तमान में कितनी है? बाईस भाषाएँ, याद रखिए। भाग एक, संघ तथा उसका राज्य क्षेत्र। भाग दो, नागरिकता। भाग तीन, मौलिक अधिकार। भाग चार, नीति निर्देशक। भाग चार एक, मौलिक कर्तव्य। मौलिक कर्तव्य कहाँ से लिए गए हैं? कमेंट करिए। भारतीय संविधान का अनुच्छेद जो देवनागरी लिपि में हिंदी को संघ की राजभाषा के रूप में मान्यता देता है, वो देता है तीन सौ तिरालीस। भारतीय संविधान के तहत उत्तर प्रदेश में महाधिवक्ता की नियुक्ति कौन करता है? किसके, किस आर्टिकल के थ्रू होता है? वो आर्टिकल एक सौ पैंसठ के थ्रू होता है। सर्वोच्च न्यायालय में तदर्थ न्यायाधीश की नियुक्ति किस, किसके थ्रू होती है? वो एक सौ सत्ताईस के थ्रू होती है। अब देखेंगे कि लोक हाँ, एक मिनट। अब है लोकसभा का अध्यक्ष तिरानवे में है। संसद के दोनों सदनों का कार्यकाल तिरासी में लिखा है। राष्ट्रपति द्वारा संसद के दोनों सदनों का विशेष संबोधन छियासी में लिखा हुआ है। भारत के संविधान के अंतर्गत प्रशासनिक अधिकरण का संबंध है दो सौ तेईस एक से। अनुसूची बनाम भारत संवाद में बताया था कि हाँ संविधान प्रस्तावना का भाग है। अनुच्छेद 324 निर्वाचन आयोग से, 315 लोक सेवा आयोग से, दो सौ अस्सी वित्त आयोग से और 338 देखेंगे राष्ट्रीय अनुसूचित जाति से है। भारतीय संविधान में वह कथन की वह कथन की विधि के प्राधिकार के बिना ना तो कोई कर लगाया जा सकता है और ना ही एकत्रित किया जा सकता है। वह किसमें है? अनुच्छेद दो सौ पैंसठ में है। भारतीय संविधान के में अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की स्वतंत्रता नियमित की गई है अनुच्छेद 21 डी ई में, 301 में एवं 301 से लेकर 307 द्वारा। भारतीय संविधान के अंतर्गत अखिल भारतीय सेवाओं का प्रावधान किया गया अनुच्छेद 312 में। लोकसभा में एंग्लो इंडियन समुदाय के लिए आरक्षण का प्रावधान संविधान में किया गया है किसमें? 331 में किया गया है। भारतीय संविधान में राज्य विधानसभा में आंग्ल भारतीय समुदायों के लिए जो जो प्रतिनिधित्व के लिए प्रावधान किया गया 333 में किया गया है। हाँ, ये लोकसभा में 331 और राज्य विधानसभा में जो है आपका 333 है। राज्यसभा और विधान परिषद में नहीं है एंग्लो इंडियन, ध्यान रखिएगा। भारतीय संविधान में यह व्यवस्था कि प्रत्येक राज्य शिक्षा के प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा को पर्याप्त सुविधाओं की व्यवस्था करने का प्रयास करेगा, इसमें लिखा हुआ अनुच्छेद 350 का में लिखा हुआ है। भारतीय संविधान में आपात स्थिति की घोषणा संबंधित है तीन सौ बावन में। भारतीय संविधान में प्रावधानों के अंतर्गत संशोधन किया जा सकता है तीन सौ अड़सठ के थ्रू। भारतीय संविधान में विभिन्न राज्यों से संबंधित विशिष्ट प्रावधान का उल्लेख है अनुच्छेद 371 में। एक बार देख लीजिए, भारतीय संविधान के विभिन्न राज्यों से संबंधित विशिष्ट प्रावधान का उल्लेख कहाँ है? 371 में है। संविधान के अनुच्छेद 371 के अंतर्गत विशेष प्रावधान किया गया है, महाराष्ट्र और गुजरात के लिए किया गया है। भारतीय संविधान की अनुसूचियों में राज्यों के नामों की सूची तथा राज्य क्षेत्रों का ब्यौरा देती है, पहली अनुसूची देती है। समवर्ती सूची का विषय क्या है, वह विषय देखेंगे आपराधिक मामले का। भारतीय यदि भारत संघ के एक नए राज्य का सृजन करना हो तो संविधान में अवश्य संशोधित किया जाएगा, पहली अनुसूची। संविधान की चौथी अनुसूची को सही सही वर्णित करता है, इसमें राज्यसभा के स्थान का आवंटन करता है। भारत में सॉरी भारत के संविधान में राज्य सूची में सम्मिलित नहीं है या नहीं, आपराधिक दंड की प्रक्रिया नहीं सम्मिलित है। विवाह, विवाह विच्छेद और गोद लेना संविधान की सातवीं अनुसूची में सम्मिलित किया गया समवर्ती सूची का विषय है ये। भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची को सूची तीन समवर्ती सूची में शामिल किया गया है। दंड प्रक्रिया को सरकार द्वारा शुल्क एवं कर लगाने का अधिकार उल्लेखित है सातवीं अनुसूची में। विधायी शक्तियों का केंद्र तथा राज्यों के मध्य वितरण संविधान में उपबंधित है किसमें? सातवीं अनुसूची में। वे विषय जिस पर केंद्र व राज्य सरकारें दोनों कानून बना सकती है वो है समवर्ती सूची का विषय। आर्थिक नियोजन भारतीय संविधान में सम्मिलित है, समवर्ती सूची का विषय है। राज्य भूमि सुधार अधिनियमों को संवैधानिक सुरक्षा प्रदान करने हेतु सम्मिलित किया गया था नौवीं अनुसूची में। भारतीय संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची संबंधित किसी पंचायती राज से। भारत के तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा पंचायतों को निर्दिष्ट किए जाने वाले कार्य कौन से हैं? वह वो जो सूची है वो ग्यारहवीं सूची है। भारतीय संविधान को विभाजित किया गया भारतीय संविधान को विभाजित किया गया है कितने भागों में? 22 भागों में विभाजित किया गया है। अब आगे देखते हैं, भारतीय संविधान का भाग 16 अनुच्छेद 330 से लेकर 342 तक संबंधित है। लोकसभा में अनुसूचित जाति, जनजाति के आरक्षण तथा एंग्लो इंडियन समुदाय के प्रतिनिधित्व से संबंधित है। संविधान का भाग 6 संबंधित है किससे? राज्यों से। हमारे संविधान में तीन सौ बानवे पंचायतों बनाने की परिकल्पना की गई है भाग 9 में। सॉरी, संघ का नाम और अधीनस्थ क्षेत्र संबंधित है अनुच्छेद 1 से। अब है नागरिकता संबंधित है अनुच्छेद 5 से। विधि के समक्ष समानता संबंधित है इसमें अनुच्छेद 14 में। भारतीय संविधान में विधि की सम्यक प्रक्रिया के सिद्धांत को शामिल किया गया अनुच्छेद 21 में। अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण संबंधित है अनुच्छेद 29 में। भारतीय संविधान में अनुच्छेद 25 में प्रयुक्त हिंदू शब्द सम्मिलित करता है पारसी धर्म मानने वालों को भी किए करता है। फिर है भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के अंतर्गत संघ सूची में उल्लेखित नहीं है कौन? गैस। भारतीय संविधान में अवशिष्ट अधिकारों को दिया गया है संघीय सरकार को। वित्तीय वित्त विधेयक के बारे में विशेष उपबंध किया गया अनुच्छेद 117 में। भारत के संविधान में संघ राज्य संबंधों का उल्लेख किया गया है भाग 11 में। भारतीय संविधान में केंद्र राज्य विधायिका संबंध संबंधित किए संबंध दिए गए हैं किसमें? भाग 11 में। भारत के बाहर के स्थानों की तीर्थ यात्रा का विषय प्रमाणित है संघ सूची में। भारत में यह उपबंध है कि भारतीय संविधान को भारत का संविधान कहा जाएगा अनुच्छेद तीन सौ तिरानवे को। <coughs> यानी कि यानी मतलब ये संविधान में उपबंधित है कि भारतीय संविधान को भारत का संविधान कहा जाएगा। <coughs> सॉरी, तीन सौ तिरानवे में बोला गया है। संसद में सॉरी संविधान में संसद के किसी सदन के सदस्य का पद स, पद सदन की अनुमति के बिना साठ दिन तक सदन की सभी बैठक में उसकी अनुपस्थिति रहने के आधार पर सदन द्वारा रिक्त किया जा सकता है अनुच्छेद 101 चार के द्वारा किया जा सकता है।
संविधान के अंतर्गत संसद के किसी सदस्य को अयोग्यता के संबंध में राष्ट्रपति निर्वाचन आयोग से राय मान सकता है, अनुच्छेद 103 के थ्रू। भारत के संविधान के अंतर्गत वार्षिक बजट पेश किया जाता है 112। वार्षिक बजट सब नहीं है, ध्यान रखिएगा। भारतीय संविधान में उच्चतम न्यायालय को अपने द्वारा सुनाए गए निर्णयों का पूर्वावलोकन करने की शक्ति प्रदान है एक सौ सैंतीस के माध्यम से। यानी कि जो उच्चतम न्यायालय जो निर्णय सुनाता है उसकी फिर से मतलब कि वो कर सकता है कि दोबारा सुनवाई कर सकता है। किसमें है देखेंगे आप, एक सौ सैंतीस में है। भारतीय संविधान में दल बदल विरोधी कानून को रखा गया है दसवीं अनुसूची में। भारतीय संविधान की वह अनुसूची जिसमें निर्वाचन निर्वाचित सदस्यों के दल परिवर्तन के आधार पर निरर्थकता के बारे में उपबंध है, वह है दसवीं अनुसूची। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 370 में प्रावधान है अस्थायी। भारतीय संविधान की नवीं अनुसूची संबंधित है भूमि सुधार से। भारत के संविधान में पिछड़ा वर्ग शब्द पहली बार आया है अनुच्छेद चौदह चार में। संविधान सभा का वह अनुच्छेद जिसके द्वारा अस्पृश्यता का अंत कर दिया गया है वह है अनुच्छेद सत्रह। भारतीय सं यदि भारतीय संघ में एक नए राज्य का गठन होता है तो आवश्यक होगा पहली अनुसूची में कुछ बदलाव किया जाए। संविधान का वह अनुच्छेद जिसके अंतर्गत संसद को अंतर्राष्ट्रीय समझौते के प्रभावी करने के उद्देश्य से विधि बनाने की शक्ति प्राप्त है वह कौन सा है? अनुच्छेद दो सौ तिरपन है। वे तीन भाषाएँ हैं जो संविधान की आठवीं अनुसूची में इकहत्तरवें संशोधन के द्वारा सम्मिलित की गई, वह कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली। इसको याद करने के लिए आप नमक याद कर सकते हैं, नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी से <coughs> तो नमक से याद जाएगा। कौन सी संशोधन? इकहत्तरवां संशोधन। भारतीय संविधान प्र, प्रशासनिक अधिकरण की स्थापना का प्रावधान करता है संविधान के अनुच्छेद 223 का के अंतर्गत। अब देखेंगे लोक पद के अनुचित अनुचित ग्रहण सा का सुधार जिस रीट यानी याचिका किया जा सकता है उसे अधिकार परीक्षा कहते हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद में से वह अनुच्छेद जो बच्चों के शोषण संबंधित है अनुच्छेद 24। वह अनुच्छेद जिसके द्वारा संसद को यह अधिकार प्राप्त है कि राष्ट्रीय हितों में वह वह राज्य सूची राज्य सूची में दिए गए विषयों पर कानून बना सकती है, वो आप देखेंगे 249 है। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जो हर राज्य को प्राथमिक स्तर पर उसकी मातृभाषा में शिक्षा उपलब्ध कराने को प्रोत्साहन देता है वह अनुच्छेद 350 का है। भारत की संघ सूची में सम्मिलित विषय है सत्तानवे और वर्तमान में भी कितने हो गए? सौ विषय सम्मिलित हो गए हैं। अब जो आ रहा है हमारा संघ एवं राज्य क्षेत्र आ रहे हैं।
उन्नीस सौ छाछठ को। गोवा कब बना? तीस मई उनतीस उन्नीस सौ सत्तासी को बना। झारखंड पंद्रह नवंबर सन 2000 को बना। तेलंगाना 2 जून 2014 को बना। सबसे लेटेस्ट जो बना है वो तेलंगाना है। भारतीय संघात्मक व्यवस्था के संदर्भ में सही कथन है, भारतीय संविधान के अंतर्गत राज्यों को संघ से अलग होने का अधिकार नहीं है। क्या आगे, भारत में भाषा के आधार पर बना पहला राज्य कौन सा है? वह देखेंगे आंध्र प्रदेश है। छत्तीसगढ़ राज्य का गठन जिसके विभाजन में संपन्न हुआ वह था मध्य प्रदेश। नए राज्य निर्माण के लिए संवैधानिक उपबंध नहीं है। एक राज्य संघ राज्य क्षेत्र शामिल कर सकेगा। एक नए राज्य के निर्माण के लिए संवैधानिक उपबंध नहीं है। क्या नहीं है? कि एक राज्य संघ राज्य क्षेत्र शामिल कर सकेगा। भारत में नए राज्य सृजन करने वाले विधेयक को पारित होना आवश्यक है। संसद के साधारण बहुमत से पारित होना आवश्यक है। अब है संविधान के प्रथम अनुच्छेद के अनुसार भारत राज्यों का यूनियन है, याद रखिएगा। आंध्र प्रदेश पुनर्गठन विधेयक राष्ट्रपति द्वारा अनुमोदित तथा तथा हस्ताक्षरित किया गया मार्च 2014 में। भारतीय संघ के सह राज्य के रूप में प्रथम प्रवेश पाने वाला राज्य कौन सा था? सिक्किम था। जिन राज्यों का सृजन 1960 के बाद हुआ उनका आरोही क्रम क्या है? आप देखेंगे नागालैंड, फिर हरियाणा, फिर मेघालय, फिर सिक्किम हुआ है। भारतीय राज्यों के निर्माण का सही कालक्रम क्या है? सिक्किम है, फिर अरुणाचल प्रदेश है, फिर छत्तीसगढ़ है, फिर झारखंड है। ये 1971 में था। भारत में राज्यों एवं संघ संघीय प्रदेश कौन से हैं? 28 राज्य हैं और 8 संघ शासित प्रदेश हैं, जिसमें से दिल्ली राज, राजधानी भी सम्मिलित है। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में अवस्थित है करनाल एवं रोहतक। राज्य का सबसे महत्वपूर्ण तत्व क्या है? संप्रभुता। भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ है भारत में वंशानुगत शासन नहीं है। भारत में संघ संघ राज्यों का प्रशासन होता है राष्ट्रपति द्वारा। बम्बई प्रांत को गुजरात एवं महाराष्ट्र में विभाजित किया गया था 1960 में। वह एकमात्र संघीय क्षेत्र जहां से राज्यसभा के लिए एक सदस्य का निर्वाचन होता है वह है पौंडीचेरी।
नागालैंड उन्नीस सौ बासठ में बना, झारखंड सन 2000 में, तेलंगाना 2014 में, सिक्किम 1975 मैंने इकहत्तर बोल दिया था लेकिन है 1975। सबसे पहले नागालैंड बना, फिर आप देखेंगे कि सिक्किम बना, सिक्किम के बाद झारखंड, फिर तेलंगाना 2 जून को बना 2014 को। अब है संविधान के मूल तत्व देखेंगे। भारतीय संविधान के भाग तीन में वर्णित किया गया है, मूल अधिकारों को वर्णित किया गया है। अब उसके आगे देखेंगे, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था व्यवस्था की प्रकृति के मूर्त रूप में पाए जाते हैं निरंतरता एवं परिवर्तन के तत्व, क्योंकि आगे भी बढ़ रहा है, इससे पहले चल रहा है निरंतर है, और साथ ही साथ इसमें संशोधन होके इसमें परिवर्तन भी लाया जाता है, इसलिए हमारे संविधान को जीवंत संविधान भी कहा जाता है। भारत के संविधान का वह भाग जिसमें हम नागरिकों से संबंधित प्रावधान को पाते हैं, भाग तीन अनुच्छेद पाँच से ग्यारह नागरिकता से संबंधित प्रावधान पाते हैं। इसके बाद आप मूल अधिकार प्रारंभ हो जाता है। नागरिकता के अर्जन हेतु शर्तों को नियम करने के लिए सक्षम है संसद। भारत में नागरिकता के विषय में सही है, संपूर्ण भारत में एकल नागरिकता होती है। नागरिकता संशोधन अधिनियम 2015 के अंतर्गत भारतीय कार्ड धारक प्रवासी नागरिकों के रूप में पंजीकृत होने के लिए अर्ह नहीं है। वे भारतीय जो विभाजन के उपरांत पाकिस्तान प्रवासी हो गए थे। वह तरीका जो नागरिकता समाप्त नहीं करता, कुछ महीने के लिए दूसरे देश की यात्रा पर जाना। ऐसा रहेगा तो प्रधानमंत्री की नागरिकता तो पहले चली जाएगी <laughs> मजाक के तौर पे, लेकिन अगर ये नहीं हो सकता, ये कॉमन सेंस से पढ़ने से पता चलता है ये सब। एक मौलिक कर्तव्य नहीं है, क्या है कि राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों और स्थानों की रक्षा करना। अब है मूल अधिकार, फंडामेंटल राइट। वह व्यक्ति जिसने मूल अधिकारों को हमारे लोगों के लिए एक प्रतिज्ञा तथा सभ्य विश्व के साथ किए गए समझौता कहा था, वो कौन थे? डॉक्टर राधाकृष्णन थे। शिक्षा का अधिकार मौलिक अधिकार में सम्मिलित किया गया कब? छियासीवें संविधान संशोधन सन 2002 के द्वारा। भारत के सभी नागरिकों को किसी भी पेशे या व्यवसाय करने का अधिकार को सुरक्षित सुरक्षित करता है संविधान का अनुच्छेद वन एक जी। संविधान के अनुच्छेद वन एक जी के अंतर्गत कोई मौलिक अधिकार नहीं है कि मादक द्रव्यों के व्यवसाय करने का। एक मौलिक कर्तव्य नहीं है अस्पृश्यता उन्मूलन के लिए प्रयास करना। संविधान के प्रस्तावना सभी भारतीय नागरिकों को उपलब्ध कराने के लिए वायदा नहीं करती है, वह क्या है? पूजा की सम, समानता।
मूल अधिकार नहीं है, समान कार्य के लिए समान वेतन मूल अधिकार नहीं है। ये आप देखेंगे कि ये आपको किसमें आएगा, फंडामेंटल नहीं सॉरी डीपीएसपी में आएगा आपके, उसमें आएगा। मौलिक कर्तव्यों को, मौलिक कर्तव्यों को संविधान में समाविष्ट किया गया है 1976 में। बालकों के लिए मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 प्रभाव हुआ 1 अप्रैल 2010 से प्रभावी हुआ। भारतीय संविधान में जैसा निहित है उसमें समानता के मौलिक अधिकार में सम्मिलित नहीं है, आर्थिक समानता सम्मिलित नहीं है। भारतीय संविधान के अधीन केवल भारत के नागरिकों को ही अधिकार प्राप्त है। धर्म, जाति, लिंग या जन्म स्थान या इनमें से किसी के आधार पर विभेद के प्रतिषेध का अधिकार है। आपातकालीन स्थिति में निलंबित किए जा सकते हैं मौलिक अधिकार। अब है ग्रहण के सिद्धांत यानी डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स संबंधित है अनुच्छेद 13 से। मूल अधिकारों से असंगत या उनकी अल्प अल्पीकरण करने वाली विधियों को शून्य घोषित किया जाता है अनुच्छेद 13 के अंतर्गत। भारत के संविधान द्वारा प्रदत्त छह मूल अधिकारों में नहीं है, क्या नहीं है? विरोध का अधिकार। विदेशी नागरिकों को मूल अधिकार प्राप्त नहीं है। अभिव्यक्ति स्वतंत्रता का अधिकार। भारतीय संविधान में समानता का अधिकार पाँच अनुच्छेदों द्वारा प्रदान किया गया, ये है अनुच्छेद चौदह से लेकर अट्ठारह। भारतीय संविधान में कानून के समक्ष समानता से संबंधित है अनुच्छेद चौदह। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में प्रयुक्त समाजवाद शब्द को इस अनुच्छेद या अनुच्छेदों के साथ मिलाकर पढ़ने से सर्वोच्च न्यायालय को समान कार्य के लिए समान वेतन का मौलिक अधिकार परिभाषित करने की शक्ति प्राप्त हुई, वह है चौदह और सोलह, यानी आर्टिकल फोर्टीन एंड सिक्सटीन है। द्वितीय पीढ़ी का मानव समझा जाता है समता का अधिकार। इंपॉर्टेंट, द्वितीय पीढ़ी का मानव अधिकार समझा जाता है कैसा? वो है समता का अधिकार। संविधान की प्रत्याभूत है सामाजिक समानता। अब शिक्षण संस्थानों में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों के पक्ष में स्थानों का आरक्षण, आरक्षण शासित होता है संविधान के अनुच्छेद पंद्रह चार में। एक लोक नियोजन के विषय में भारत के सभी नागरिकों को अवसर की समानता की प्रत्याभूति प्रदान है अनुच्छेद सोलह और एक और सोलह दो में, किसमें? लोक नियोजन में।
भारतीय संविधान में अस्पृश्यता के उन्मूलन की बात कही गई है अनुच्छेद सत्रह में। भारतीय संविधान में स्वतंत्रता का अधिकार चार अनुच्छेदों द्वारा प्रदान किया गया है, वे हैं अनुच्छेद 19 और अनुच्छेद 22 हैं। बंदी बनाए गए व्यक्तियों के मौलिक अधिकारों की रक्षा प्रदत्त है अनुच्छेद 22 में। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 में सम्मिलित नहीं है, मृत्यु का अधिकार नहीं है। अनुच्छेद उनतीस वन डी को अनुच्छेद 21 से मिलाकर पढ़ने पर प्राप्त होता है, विदेश यात्रा का अधिकार प्राप्त होता है। जिस वाद में जिस वाद में यह अभिनिर्धारित किया गया कि ऋषिकेश ऋषिकेश नगर पालिका क्षेत्र के अंतर्गत अंडे बेचने पर लगाए गए निषेध संविधान के अनुच्छेद वन जी का उल्लंघन उल्लंघन नहीं है, वो क्या है? ओम प्रकाश बनाम उत्तर प्रदेश राज्य का। प्रश्न कब आया है? ये 2008 में आया है ऋषिकेश में, जबकि जब वो अंडे नहीं बेचने का अधिकार ऋषिकेश कट रहा है, अभी कट रहा है, अब सही आ रहा है पूरा स्क्रीन पे। हाँ, अब है हमारे संविधान में एक अभियुक्त को दोषारोपण के कारण एक प्रकृति के बारे में सूचित किया जाने की गारंटी दी गई है, वह अनुच्छेद बाईस एक के द्वारा दी गई है। मैं चाह रहा हूँ इसमें आप ये भी देखें कि ये प्रश्न कब कब पूछा गया, तो मैं इसको और जूम आउट कर दे रहा हूँ जिससे आपको वो भी पता चले कि ये प्रश्न कब कब आए हुए हैं। नहीं सही दिख रहा है। अब आपको दिख रहा होगा ना कि ये सब प्रश्न कब आए हुए हैं, कैसे कैसे, तो आपको ज़्यादा मतलब कि अब क्लियरिटी होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। सर्वोच्च न्यायालय ने संविधान के अनुच्छेद 22 में एक भदा दिखाई देने वाला उपबंध है ए के गोपालन बनाम मद्रास राजवाद में। श्रमिकों को पर्याप्त मजदूरी ना मिल ना दिए जाने से अतिलम अतिलंघनीय होता है अनुच्छेद तेईस। वह एक अनुच्छेद जिससे सर्वोच्च न्यायालय ने एक इस प्रकार व्याख्यायित कर दिया है कि उसमें समस्त कल्पकारी मानव अधिकार सम्मिलित हो गए हैं, वह है अनुच्छेद तेईस। भारत के संविधान में यह उपबंध की चौदह वर्ष से कम किसी बालक को किसी कारखाने या खाने में काम करने के लिए नियोजित नहीं किया जा सकता है, किसी अन्य परि सॉरी परिसंकट में नियोजन में नहीं लगाया जाएगा। उपबंधित है अनुच्छेद चौबीस में।
संविधान का वह अनुच्छेद जो बच्चों के शोषण का निषेध करता है, अनुच्छेद 24। छह वर्ष की आयु से चौदह वर्ष की आयु के बीच की सभी बच्चों या शिशुओं को शिक्षा का अधिकार प्राप्त है मूल अधिकार में। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 का लक्ष्य शिक्षा को मुफ्त और अनिवार्य बनाना है। उन बच्चों के अधिकार में निहित है जो जो प्राथमिक स्तर तक के हैं। धर्म प्रचार करने का अधिकार, सिखों को कृपाण धारण एवं रखने का अधिकार एवं राज्यों को सामाजिक सुधार तो सामाजिक सामाजिक सुधारक विधि निर्माण का अधिकार सम्मिलित है धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार में। मौलिक अधिकारों का रक्षक है कौन है? सर्वोच्च न्यायालय है। उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय के अधिकारिता में आते हैं, मूल अधिकार का प्रवर्तन आते हैं। प्रिविडेंशियल डिटेंशन के अंतर्गत एक व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए बंदी बनाया जा सकता है तीन माह के लिए। वर्तमान समय में भारतीय संविधान के अंतर्गत संपत्ति का अधिकार कैसा है? वैधानिक अधिकार है। और किसमें है? तीन सौ ए में है, ध्यान रखिएगा। वह अधिकार जो संवैधानिक है परंतु मूल अधिकार नहीं है, संपत्ति रखने का अधिकार। हम्म। अब है, भारत में नागरिकों के मौलिक अधिकारों में संशोधन करता है, संसद करता है। उच्चतम न्यायालय ने यह धारणा व्यक्त की है कि मूल अधिकार व्यक्ति को जैसे उसे सबसे अच्छे लगे उस तरह अपनी जिंदगी की रूपरेखा तैयार करने के लिए सक्षम बनाता है। वह क्या है? गोलकनाथ बनाम स्टेट ऑफ पंजाब वाद। एक मौलिक अधिकार नहीं है समान कार्य के लिए समान वेतन, ये मौलिक अधिकार ना हो के आपका डीपीएसपी है। फिर देखेंगे मूल अधिकारों के प्रवर्तन के प्रत्यायोजन संविधान के अनुच्छेद 12 के अनुसार राज्य की परिभाषा में सम्मिलित माना जाता है भारतीय जीवन बीमा निगम। संविधान के अनुच्छेद 12 के अंतर्गत राज्य हैं दिल्ली स्टॉक एक्सचेंज राज्य है। मूल अधिकारों के प्रयोजन के लिए शब्द राज्य में सम्मिलित नहीं है। Institute of constitutionally and parliamentary studies यानी संविधान संवैधानिक एवं संसदीय विषयों पर अध्ययन संस्था। ऐसी विधि जिसके अनुसार जिस व्यक्ति के दो से अधिक संतानें होंगी वह पंच या सरपंच का पद धारण करने में निहित होगा। इस एक मान्यता एक मान्य विधि है एवं संविधान के अनुच्छेद चौदह में अतिक्रमण नहीं करता है। उच्चतम न्यायालय ने यह निर्णय दिया। कब निर्णय दिया? जावेद बनाम हरियाणा राज्य के बाद में दिया और ये पीसीएस जे में आया हुआ है।
उच्चतम न्यायालय ने इस निर्णय के निर्णय के, के पश्चात संविधान संशोधन द्वारा सामाजिक तथा शैक्षणिक दृष्टि से पिछड़े वर्ग के लिए विशेष प्रावधान किया। कब किया? मद्रास राज्य बनाम चंपक दोराई राजन, यूपी सिविल जज में आया हुआ ये। क्रीमी लेयर का सिद्धांत जो कि जाति की खुशहाली वर्ग के आरक्षण की परिधि से बाहर रखता है, प्रतिबंधित करता है, इंदिरा साहनी बनाम भारत संघवाद करता है, क्रीमी लेयर वाला। व्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार में निहित है, भारत में प्रेस की स्वतंत्रता निहित है। यदि यह यह निर्णय कि सरकारी कर्मचारियों की हड़ताल पर जाने का अधिकार नहीं है, दिया गया है टी के रंगराजन बनाम तमिलनाडु राज्य के वाद में। प्राग दोष मुक्ति सिद्धांत संबंधित है दोहरे परिसंकट से। सर्वोच्च न्यायालय ने अनुच्छेद 21 में प्रयुक्त पद विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया की की व्याख्या रिजु रिजु न्याय संगत एवं उचित प्रक्रिया के रूप में माना है, वह मेनका गांधी बनाम भारत संघवाद में माना है। अनुच्छेद 21 में होने वाला अभिव्यक्ति का दायरा कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया विस्तारित किया गया है, वह मेनका गांधी बनाम भारत संघवाद में किया गया है। भारत के राष्ट्रपति को, भारत के राष्ट्रपति को, एक मिनट रुकिए, भारत के राष्ट्रपति को मूल अधिकारों के क्रियान्वयन को स्थगित करने का अधिकार है किसमें? अनुच्छेद तीन सौ उनसठ में है कि, कि जो राष्ट्रपति है मूल अधिकारों के क्रियान्वयन को स्थगित कर सकता है। अब है समता का अधिकार चौदह से अट्ठारह, वाक की अधिकार उन्नीस से, धर्म की स्वतंत्रता पच्चीस, संवैधानिक उपचारों का अधिकार बत्तीस, बंदी प्रत्यक्षीकरण to to have this body है ऑफ अ परमादेश we command, प्रतिषेध रीट ऑफ प्रोहिबिशन, अधिकार प्रेक्षा बाय बाय वाइड अथॉरिटी। भारतीय संविधान में वर्णित मौलिक अधिकारों का वर्णन लिया गया है, यूएसए के संविधान से लिया गया है। अब है भारतीय राज्य का मौलिक अधिकार नहीं है, संपत्ति का अधिकार नहीं है। वह मौलिक वह मूल अधिकार जो संविधान के संविधान के तीन सौ बावन अनुच्छेदों के अंतर्गत उद्घोषित आपात उद्घोषित आपात में भी स्थगित नहीं किया जा सकता, वह प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता नहीं किया जा सकता। कुछ मूल अधिकार कुछ मूल अधिकार सशस्त्र सेना के सदस्यों को उपलब्ध नहीं होते हैं। इसका निर्धारण का अधिकार है किसको? संसद को है।
अब राज्य के नीति निर्देशक तत्व आ गए हैं, इसमें करीबन 20 पेज अभी और होंगे। अभी समय देख लेते हैं कितना हुआ है, अभी 46 मिनट हुआ, तो हम इसको एक घंटा और बढ़ा दें, इससे मैराथन क्लास पूरी बन जाएगी ये, तो एक बार में आप पढ़ सकेंगे। राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को पुण्यात-, पुण्यात्मक लोगों की पवित्र आकांक्षा माना है या केसी व्हीलर ने। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जो समान नागरिक संहिता संबंधित 44, अभी उत्तराखंड ने इसको लागू कर दिया है। भारत के संविधान के भाग में राज्य के नीति निर्देशक तत्व वर्णित है किसमें? भाग 4 में। भारत के नीति निर्देशक तत्व का वह अनुच्छेद जो राज्य को निर्देशित करता है कि वह उद्योगों के प्रबंध में कामगारों की सहभागिता सुनिश्चित करे, तिरालीस एक में। राज्य लोक कल्याण की अभिवृद्धि के लिए सामाजिक व्यवस्था बनाएगा, 38 में। राज्य द्वारा, राज्य द्वारा अनुसरणीय कुछ नीति निर्देशक तत्व सहकारी समितियों के संवर्धन से है, 39। अब है फिर देखेंगे सरकारी समितियों के संवर्धन तिरालीस बी से है। अब अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा 51 से संबंधित है। कौन सा प्रावधान नीति निर्देशक तत्व तथा मौलिक कर्तव्य दोनों का भाग है, वह देखेंगे पर्यावरण का संरक्षण है। राज्य के नीति निर्देशक तत्व अध्ययन के लिए विभाजित किए जा सकते हैं समाजवादी, उदार और बौद्धिक, बौद्धिकतावादी एवं गांधीवादी में। भारतीय संविधान में कल्याणकारी राज्य के विचारों को सम्मिलित किया जाता है राज्य के नीति निर्देशक तत्व के द्वारा। भारतीय संविधान का वह संशोधन जो यह प्रभावित करता है कि कोई कानून जो राज्यों के उन राज्यों के उन नीति निर्देशक सिद्धांतों को जो अनुच्छेद उनतालीस बी और सी में वर्णित हैं प्रभावी बनाने हेतु पारित किया गया है, इस कारण से निर्धारित नहीं, इस कारण से निर्धारित नहीं किया जाएगा कि अनुच्छेद 14 और 19 में प्रदत्त अधिकारों में सम्मिलित है। बयालीसवां संविधान संशोधन। राज्य का नीति निर्देशक सिद्धांत संविधान के बाद जोड़ा गया मुफ्त, मुफ्त कानूनी सलाह के रूप में। भारत के संविधान में कल्याणकारी राज्य का आदर्श, आदर्श प्रतिष्ठित है और राज्य के नीति निर्देशक तत्व में। भारत के कल्याणकारी राज्य होने का विचार पाया जाता है संविधान की, संविधान के प्रस्तावना एवं प्रस्तावना एवं राज्य के नीति निर्देशक तत्व में। अधिकतम संख्या, अधिकतम संख्या का अधिकतम कल्याण सुनिश्चित करने का उद्देश्य कल्याणकारी राज्य का होता है। राज्य के नीति निर्देशक तत्व को लागू करने का निर्णय राज्य का होता है। राज्य में नीति निर्देशक सिद्धांतों का उद्देश्य नहीं है एक धर्म राज्य की स्थापना करना। समान कार्य के लिए समान वेतन भारत के संविधान में सुनिश्चित किया गया है राज्य के नीति निर्देशक तत्व के अंग के अंतर्गत। राज्यों के नीति निर्देशक तत्वों में निहित है पुरुष एवं स्त्री को समान कार्य के लिए समान वेतन देना, वह नहीं है।
अब है एक नीति निर्देशक तत्व क्या है? समान आचरण संहिता। राज्य देश के पर्यावरण के संरक्षण तथा संवर्धन का प्रयास करेगा, यह सम्मिलित है। राज्य के नीति सिद्धांत में संविधान शांत है जो प्रौढ़ शिक्षा के बारे में। राज्य के नीति के निर्देशक तत्व में नहीं है अस्पृश्यता का उन्मूलन। ये किसमें है? ये आर्टिकल सत्रह में है, मूल अधिकार में। राज्य के नीति निर्देशक तत्व नहीं है चौदह वर्ष की आयु तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा प्राप्त करना, ये आर्टिकल इक्कीस ए में आ गया है। राज्य का नीति निषेध तत्व नहीं है नागरिकों व गैर नागरिकों के लिए समान सिविल सहायता, ये नहीं है। मौलिक कर्तव्य मौलिक अधिकार का हिस्सा है, यह कथन गलत है। नीति निर्देशक तत्वों को ऐसे चेक बताया जिसका भुगतान बैंक की सुविधा पर निर्भर करता है, किसने? केटी शाह ने किया था। राज्य के नीति निर्देशक तत्व संविधान की आत्मा है, जो संविधान को सामा जो संविधान को सामाजिक दर्शन को सम्मिलित करती है। उक्त कथन किसमें है आप देखेंगे तो ये मिलेगा आपको ग्रीनविल ऑस्टिन का। मनरेगा कार्यक्रम भारतीय संविधान में लाया गया था तिरालीसवें अनुच्छेद तिरालीस को लागू करके। संविधान के अंतर्गत काम का अधिकार पाया जाता है राज्य के नीति निर्देशक तत्व में। अब है राज्यों के नीति निर्देशक तत्व के पीछे बाध्यकारी बल क्या है? लोकमत का है। संविधान का वह भाग जो कल्याणकारी राज्य का आदर्श घोषित करता है वह राज्य के नीति निर्देशक तत्व है। राज्य के नीति निर्देशक नीति निर्देशों में सम्मिलित नहीं है अस्पृश्यता का उन्मूलन। फिर उसके बाद देखेंगे संविधान में राज्यों के नीति के निर्देशक सिद्धांत में कुछ नहीं कहा गया है, वयस्क शिक्षा के बारे में कुछ नहीं कहा गया है। अब उसके आगे देखेंगे मूल कर्तव्य। भारतीय संविधान भारतीय संविधान के भाग दो में प्रावधान किया गया है, नागरिकता संबंधित प्रावधान किया गया है। भारतीय संविधान के अंतर्गत मौलिक कर्तव्य नहीं है आम चुनाव में मतदान का। भारत के संविधान में मूल आ, मूल कर्तव्य में उल्लेखित है ग्यारह मौलिक कर्तव्यों को भारतीय संविधान के बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ छियालीस सॉरी छिहत्तर में सिफारिश पर जोड़ा गया। किसकी सिफारिश पर? स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर। मौलिक मौलिक कर्तव्य नहीं है स्मारक एवं सार्वजनिक महत्व के स्थानों का संरक्षण जो है मौलिक कर्तव्य नहीं है।
राज्य राष्ट्रीय महत्व के स्थानों और स्मारकों की रक्षा करना एक मौलिक कर्तव्य नहीं है। एक नागरिक के मूल कर्तव्यों को सम्मिलित नहीं है अस्पृश्यता निभाने की ओर से प्रयास करना। मौलिक कर्तव्यों से संबंधित सही कथन नहीं है, उन्हें परमादेश द्वारा प्रभावी बनाया जा सकता है, तो ये नहीं है। भारत में एक नागरिक एक मूल कर्तव्य क्या है? वन्य जीव का संरक्षण। भारत के संविधान का वह भाग जिसमें मूल कर्तव्य की बात की गई है वह है, है भाग चार का। वह समिति जिसने संविधान सभा में मूल कर्तव्यों में समाविष्ट करने समाविष्ट करने की कहते संतुष्टि है, वह है स्वर्ण सिंह समिति के द्वारा की गई थी। अब है सरकार का शासन, आ, सरकार की शासन प्रणाली जो है वो देखने जा रहे हैं। अब संसदीय व्यवस्था देख लेते हैं। परंपरागत रूप से भारत की संसद में शून्य काल का आरंभ कब होता है? बारह बजे मध्याह्न काल में होता है। भारतीय संसद की कार्यवाही में शून्य काल का अर्थ है प्रश्न काल के ठीक पश्चात का काल। प्रश्न काल कब होता है? ग्यारह बजे होता है। विधेयक जो राज्यसभा में प्रथम बार प्रस्तावित नहीं किया जा सकता वह है धन विधेयक। भारत में सं भारत में संसदात्मक व्यवस्था केंद्रीयता से संविधान की ओर खिसकी 1980 के दशक में। यह एक लोकतांत्रिक गणराज्य है जिसमें संसदात्मक रूप से सरकार है। एक सर्वोच्च सत्ता भारत की जनता में निहित है। यह सभी मूलभूत लक्षण हैं भारत में राजनीतिक व्यवस्था का। विधायिका का कार्यपालिका पर नियंत्रण होता है संसदात्मक व्यवस्था शासन व्यवस्था में। भारतीय संविधान की भारतीय संविधान की विशेष विशेषता नहीं है, अध्यात्मक नहीं है, ये आपको यूएसए में मिलेगा। गणतंत्री अवधारणा से संबंधित नहीं है। सर्वोच्च शक्ति एक राजा के समान एक ही में निहित होती है, गणतंत्र में ऐसा होता है। अब देखते हैं संसदीय संघीय व्यवस्था देखते हैं, फेडरल सिस्टम देखते हैं। भारतीय संविधान एक सशक्त केंद्रीकृत प्रवृत्ति वाला परिसंघ संविधान है। इस कथन क्या है? सर आइवर जोन्स का है। भारतीय संविधान अधिक कठोर तथा अधिक लचीला के मध्य एक अच्छा संतुलन स्थापित करता है, केसी व्हीलर ने बोला है। भारत के संविधान का संघीय लक्षण नहीं है, एकरी नागरिकता नहीं है। संविधान में संघात्मक के तंग ढांचे में नहीं ढाला गया है।
ए के अय्यर ने बोला है। संघीय क्षेत्र को प्रतिनिधित्व प्रतिनिधित्व प्राप्त है लोकसभा में। अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली का मूलभूत तत्व है एकल कार्य कार्यपालिका का, का कार्यकारिणी का प्रमुख राष्ट्रपति होता है। राष्ट्रपति अपने मंत्री परिषद का चयन करता है एवं राष्ट्रपति व्यवस्थापिका को भंग नहीं कर सकता है। या विशेषताएं हैं कहाँ अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली की विशेषता है। अब केंद्र राज्य संबंध देख देख लेते हैं। अब केंद्र राज्य संबंधों को देखना है हमें। सरकारिया आयोग सरकारिया आयोग की संस्तुति संबंधित है, केंद्र राज्य संबंध से संबंधित है। केंद्र राज्य संबंध संबंधित है। एक नई अखिल भारतीय सेवा का सृजन हेतु संतुष्टि करना अनन्य अधिकार है राज्यसभा का। शिक्षा एक शिक्षा एक विधि विषय के रूप में सम्मिलित है समवर्ती सूची में। सहभागी लोकतंत्र का सही विषय नहीं है शक्तियों का केंद्रीकरण। उसके बाद देखें केंद्र एवं राज्य के बीच वैधानिक शक्तियों का बंटवारा वैधानिक शक्तियों का बंटवारा दिया जाता है सातवीं अनुसूची में। भारतीय संविधान का वह भाग और और अध्याय जो संघ और राज्य के बीच विधायी शक्तियों के बारे में है वह है भाग ग्यारह और अध्याय एक। अब है भारत में भारत में संघ राज्य संबंध संबंध में संबंध संबंधित नहीं है इंद्रजीत गुप्ता समिति। संघ और राज्यों के मध्य संबंधों संबंधों की समीक्षा करने के लिए गठित किया गया सरकारिया आयोग। उसके बाद देखेंगे संवैधानिक प्रावधानों पर परंपराओं तथा व्यवहारों पर न्यायिक न्यायिक व्याख्या पर एक बातचीत के लिए न्याय विन्यास पर निर्भर करता है भारत के भारत में केंद्र राज्य संबंध। सरकारिया आयोग का मुख्य उद्देश्य था केंद्र राज्य संबंध का। राज्य संघ में समानता यानी मतहता नहीं है, कथन किसका है? बी आर अंबेडकर का है। अब अंतरराज्यीय संबंध देखेंगे। वह आयोग जिसकी सिफारिश पर भारत में अंतरराज्यीय परिषद की स्थापना की गई वह थी सरकारिया आयोग। अं, अंतरराज्यीय विवादों की जांच करने और उन पर सलाह देने, केंद्र तथा राज्यों या एक या एक से अधिक राज्यों में समान हितों के विषयों पर अन्वेषण एवं विचार विमर्श करना एवं राज्य के मध्य समन्वय के विषय पर संस्तुतियां करना एक प्रमुख उद्देश्य अंतर्राज्यीय परिषद का है। अब देखेंगे।
बिना अनुमति संसद से साठ दिन अनुपस्थित रहने पर किसी सांसद को घोषित किया जा सकता है अयोग्य। कावेरी नदी में जल बंटवारे का विवाद संबंधित तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल और पौंडीचेरी से। अंतर्राज्यीय संबंधों को भारत के किसी भाग, भारत के किसी भाग अथवा संपूर्ण संपूर्ण भाग में लागू करने के लिए संसद कोई भी कानून बना सकती है बिना किसी राज्य की सहमति से। संविधान का वह भाग, सॉरी, संविधान का वह अनुच्छेद जिसमें प्रत्येक नागरिक के लिए संविधान का अनुपालन करना और उनके आदर्शों, संस्थाओं, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान के लिए समान सम्मान प्रदर्शित करना एक कर्तव्य घोषित किया गया है, अनुच्छेद इक्यावन का काम है। आपातकालीन उपबंध देख लेते हैं। संसद द्वारा संकट काल की घोषणा का अनुमोदन होना आवश्यक है एक माह के अंतराल में। आपातकाल में राज्य विधानसभा की अवधि बढ़ाई जा सकती है संसद द्वारा। भारत के वित्तीय आपातकाल की घोषणा की गई कभी नहीं। भारत में राष्ट्र भारत में राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा करने का आधार नहीं था अंतर आंतरिक शक्तियों के खतरे को लेकर। वह वह अधिकार जो राष्ट्रीय आपातकाल तक में समाप्त या सीमित नहीं किया जा सकता, व्यक्तिगत स्वतंत्रता और जीवन का अधिकार। भारतीय संविधान भारतीय भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के अंतर्गत राष्ट्रपति शासन सर्वप्रथम लगा लागू किया गया था पेप्सू पे में। भारत सॉरी संविधान के अंतर्गत युद्ध और शांति की घोषणा शक्ति निहित है राष्ट्रपति में। राष्ट्र भारतीय संविधान के अंतर्गत आपातकाल होता है तीन प्रकार का। लोकसभा के विघटित करने की अवस्था में अनुच्छेद तीन सौ बावन के अधीन आपात की उद्घोषणा का अनुमोदन अनिवार्य है राज्यसभा द्वारा और उसके उपरांत नई लोकसभा के पुनर्गठन तक या अस्तित्व में रहेगा, जिसके द्वारा अपनी प्रथम बैठक के तीसरे दिन के भीतर इस अनुमोदन होना आवश्यक है। आपातकाल की घोषणा की स्वीकृत हो हेतु उन्हें संसद के समक्ष रखना आवश्यक है एक माह के अंदर। राष्ट्रपति रा, नहीं, राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा निम्न आधार या आधारों पर की जा सकती है। बाह्य आक्रमण, युद्ध और सशस्त्र विद्रोह के अनुसार। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जिसके अंतर्गत राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू किया गया वह था तीन सौ छप्पन। अब संसद यानी पार्लियामेंट आ गया है। संरचना एवं कार्यप्रणाली। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद को अंतर्राष्ट्रीय समझौते को लागू करने के लिए विधि निर्माण की शक्ति प्रदान करता है? दो सौ तिरपन।
बिना अनुमति के दिन संसद में अनुपस्थित रहने पर संसद को अयोग्य घोषित किया जाएगा, वो साठ दिन के लिए। अगर साठ दिन तक नहीं है तो अयोग्य घोषित किया जाएगा। अनन्य रूप से प्रशासनिक तंत्र से संबंधित है पॉल एपी वाली रिपोर्ट। उसके बाद देखेंगे, संसदीय संप्रभुता नहीं है भारत में। लोकसभा द्वारा पारित धन विधेयक राज्यसभा द्वारा भी पारित मान लिया जाएगा यदि राज्यसभा द्वारा उस पर कोई कार्यवाही नहीं की जाती तो चौदह दिन तक। यदि उपाध्यक्ष लोकसभा का अध्यक्ष अध्यक्षता कर रहे हों तो उन्हें एक अधिकार प्राप्त है, वह है बराबरी मत पर अपना मत देने का। अगर बराबरी नहीं तो वह मत नहीं देंगे। भारतीय संसद में शामिल है राष्ट्रपति एवं दोनों सदन। भारत के सदन संसद से संसद के संबंध में सही कथन नहीं है। मंत्रिमंडल के सदस्यता निम्न सदन तक सीमित है, गलत है। उच्च सदन के पार्लियामेंटों द्वारा पार्लियामेंट द्वारा दिसंबर उन्नीस सौ निन्यानवे निर्मित कानूनों के अनुसार एक नागरिक के वयस्क होने की आयु निर्धारित की गई अट्ठारह। लोकसभा और राज्यसभा की गणपूर्ति संख्या है कुल संख्या का एक बटा दस। अब है संविधान की विषय सूची में दिए गए विषयों के अतिरिक्त विषयों पर कानून बना सकता है संसद द्वारा। संसद में शून्य काल का समय है दोपहर बारह से लेकर एक बजे तक का है। उसके बाद देखेंगे संसद राज्य सूची के विषय के संबंध में कानून बना सकती है यदि राज्यसभा ऐसा संकल्प पारित करे तो। लाभ के पद का निर्णय करेगा राष्ट्रपति एवं राज्यपाल एवं संघीय संसद द्वारा। संसद की बैठक एक वर्ष में होना आवश्यक है दो बार। भारतीय संविधान की अवशिष्ट शक्तियां किसमें निहित है? संसद में है। कोई विधेयक जिसमें केवल वह अंतर्विलित हो और अनुच्छेद 110 में विवर्णित कोई विषय उसमें सम्मिलित नहीं है तो उसे संसद के किसी भी सदन में प्रारंभ किया जा सकता है। जब कोई विधेयक संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित किया जाता है तो उस विधेयक पर अनुमति रोक रोकने का अधिकार राष्ट्रपति को है। धन विधेयक प्रस्तुत किया जाता है लोकसभा में। राज्य सूची में सम्मिलित विषयों के संबंध में राष्ट्र राष्ट्रपति हित में विधि विधि बना सकता है केवल राज्यपाल। संविधान के अंतर्गत राज्यों की सीमाओं में परिवर्तन करने की शक्ति प्राप्त है संसद को। नए राज्यों की स्थापना करने की विधायी शक्ति किसको है? संसद को है। भारत के किसी राज्य में विधान परिषद का सृजन अथवा उसकी समाप्ति की जाती है राज्य विधानसभा और तत् तत्संबंधित संकल्प पारित करने पर संसद द्वारा। संसद में लेखा के लिए वोट आवश्यक है जब सामान्य बजट के समय सीमा के अंदर पारित होने की आशा नहीं होती तो लेखा के लिए वोट, ये इंपॉर्टेंट ध्यान रखिएगा।
लोकसभा में किसी विधेयक पर आम बहस होती है द्वितीय वाचन के समय। भारतीय संघ की विधायी शक्तियां निहित हैं, संसद में निहित हैं। बजट का प्रस्तुतिकरण, बजट पर चर्चा, विनियोग विधेयक को पारित करना एवं वित्त विधेयक को पारित करना, ये सभी चरण चरण हैं। आप देखेंगे कि सामान्य सामान्यता वित्तीय विधान का। अब है निश्चित अवधि के लिए भारतीय संचित निधि में से धन निकालने के लिए संघ सरकार को अनुमोदन प्रा अनुमोदन प्रदान करता है लेखानुदान। भारतीय संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक साधारण विधेयक से संबंधित है और 108 में लिखा हुआ है यह। भारतीय संसद भारतीय संसद के दोनों सदनों की प्रथम संयुक्त बैठक किसके लिए बुलाई गई थी? दहेज उन्मूलन विधेयक के लिए बुलाई गई थी। अब भारतीय संसद की संप्रभुता प्रतिबंधित है न्यायिक समीक्षा से। लोकसभा के अध्यक्ष, लोकसभा के उपाध्यक्ष, लोकसभा के महासचिव एवं राज्यसभा के अध्यक्ष सम्मिलित हैं संसद के अधिकार अधिकारियों में। शून्यकाल संसदीय व्यवस्था की देन है भारत की। 2013-14 के अंतिम क्षणों में भारत की संसद के समक्ष से वापस लिया गया दागी विधेयक से संबंधित विधेयक। राष्ट्रपति, राज्यसभा एवं लोकसभा से मिलकर निर्मित होता है संसद। भारतीय संसद के अंग हैं लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। संसद के किसी भी सदन की सदस्यता से अयोग्य सम, अयोग्यता संबंधित प्रश्न का निर्णय कौन लेता है? निर्वाचन आयोग के परामर्श से राष्ट्रपति लेता है। अब है लोकसभा व राज्यसभा के सदस्यों का अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? अगर लोकसभा में देखा जाए 245 और राज्यसभा में 250 हो सकती है। अब आगे देखेंगे राष्ट्रपति यानी कि प्रेसिडेंट के बारे में देखेंगे। इसमें अभी टोटल 25 पेज और बचे हुए हैं, सॉरी 20 पेज। मैं चाह रहा हूँ 20 पेज भी खत्म हो जाए और दो घंटे में पूरा POLITY हमारा कंप्लीट हो जाए। आप चाहे तो टू एक्स या वन पॉइंट टू फाइव की स्पीड से लगा के देख सकते हैं तो जल्दी हो जाएगा। राष्ट्रपति पद के नामांकन में प्रस्तावकों एवं अनुमोदकों की संख्या न्यूनतम होनी चाहिए 50 और 50। भारत के विदेशी संधियों पर बातचीत करने की शक्ति राष्ट्रपति के पास है। लोकसभा में साधारण निर्वाचन के पश्चात प्रथम सत्र और प्रत्येक वर्ष के प्रथम सत्र के प्रारंभ में संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक को संबोधित करते हैं राष्ट्रपति।
अपने अभिभाषण में संसद को उसके आह्वान के कारणों के विषय पर सूचित करता है राष्ट्रपति। भारतीय भारतीय राष्ट्रपति जो लोकसभा अध्यक्ष भी रहे हैं, नीलम संजीव रेड्डी। भारत के राष्ट्रपति का पद ग्रहण करने से पूर्व उपराष्ट्रपति के पद का पर कार्य नहीं कर रहे थे, नीलम संजीव रेड्डी काम नहीं कर रहे हैं। अब आगे देखते हैं। हम्म, अब भारत के राष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित विवादों का निर्णय करता है भारत का सर्वोच्च न्यायालय करता है। राष्ट्रपति बनने के लिए आवश्यक उम्र क्या है? पैंतीस वर्ष की है। राष्ट्रपति के उम्मीदवारों के लिए आवश्यक नहीं है पढ़ना लिखना होना, आवश्यक नहीं है पढ़ा लिखा होना। एक सांसद अथवा विधानसभा का सदस्य राष्ट्रपति निर्वाचित हो सकता है। निर्वाचित होने के उपरांत अपनी सदस्यता छोड़नी होगी। भारत के राष्ट्रपति की अनुपस्थिति में यदि उपराष्ट्रपति उपलब्ध नहीं है तो राष्ट्रपति की तरह कार्य कर सकता है भारत का प्रधान न्यायाधीश। भारत के राष्ट्रपति को कार्य अवधि की समाप्ति से पूर्व भी पद से हटाया जा सकता है महाभियोग के द्वारा। अनुच्छेद इकसठ में लिखा है राष्ट्रपति का महाभियोग। बहत्तर में क्या लिखा है? समाधान की शक्ति। भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने के लिए सूचना देना आवश्यक है कम से कम चौदह दिन पूर्व। भारत का रिक्त नहीं सॉरी राष्ट्रपति का रिक्त स्थान रिक्त स्थान भर लिया भर लिया जाना चाहिए, छः माह के अंदर भर लिया जाना चाहिए। वित्त आयोग से वित्त आयोग के अध्यक्ष एवं संघ राज्य क्षेत्र के मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? वह करता है भारत का राष्ट्रपति। संघ की कार्यपालिका शक्ति शक्ति राष्ट्रपति में निहित है अनुच्छेद तिरपन के तहत। संघ की कार्यपालिका शक्ति निहित है राष्ट्रपति में। भारत गणतंत्र का प्रमुख है राष्ट्रपति, भारत का राष्ट्रपति। लोकसभा भंग सॉरी लोकसभा भंग हो तो आकस्मिक निधि से धनराशि निकाली जाएगी राष्ट्रपति के आदेश पर। लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक आहूत की जाती है राष्ट्रपति द्वारा। भारतीय संविधान के अंतर्गत राष्ट्रपति को अधिकार है कि वह किसी बिल पर अपनी अनुमति रोक ले अनुच्छेद 111 के अंतर्गत। किसी भौगोलिक किसी भौगोलिक क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का संवैधानिक अधिकार किसको है? राष्ट्रपति को है। विधि के शासन, विधि के प्रश्न पर, विधि के प्रश्न पर, विधि के प्रश्न पर सर्वोच्च न्यायालय, भारतीय सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श लेने का अधिकार किसको है? राष्ट्रपति को है। भारत के राष्ट्रपति की शक्ति के बारे में सही कथन क्या है? राष्ट्रपति को सर्वोच्च न्यायालय का परामर्श को स्वीकार स्वीकार करना चाहिए। भारत के महान्यायवादी नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक एवं राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति करता है कौन? भारत का राष्ट्रपति। भारत का राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपात की घोषणा कर सकता है यदि खतरा बाहरी आक्रमण एवं सशस्त्र विद्रोह का हो तो।
अब है कि भारत संविधान असाधारण परिस्थितियों में राष्ट्रपति को राज्यपाल के कृत्यों के निर्वहन हेतु उपबंध कर सकता है, 160 में लिखा है। संवैधानिक विशेषाधिकार जो राष्ट्रपति का नहीं है वो है वित्तीय बिल पर पुनर्विचार के लिए लौटाना। भारत के राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी जारी करने की शक्ति 123 में है। राष्ट्रपति को अध्यादेश निर्गत करने की शक्ति प्रेरित होती है भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा, ये याद रखिएगा आप लोग। राष्ट्रपति की क्षमा दान की शक्ति है, एक न्यायिक शक्ति है। भारत में सॉरी प्रारंभ से भारत के राष्ट्रपति के पद पर आसीन व्यक्तियों का एक सही क्रम क्या है? Rajendra Prasad, S Radhakrishnan, Zakir Hussain, V V Giri. अब सर्वसम्मति से निर्वाचित भारत के राष्ट्रपति थे एन संजीव रेड्डी। राष्ट्रपति का आपातकालीन अधिकार संविधान के साथ धोखा या कथन किस, किसका है? हृदयनाथ कुंजरू का है। भारत के राष्ट्रपति से संबंधित सही कथन है दोनों सदनों दोनों सदनों की चर्चा में भाग ले, लेता है। राष्ट्र राष्ट्र का प्रतिनिधित्व राष्ट्र का प्रतिनिधित्व करता है परंतु राष्ट्र का नेतृत्व नहीं करता, यह उक्ति लागू होती है किसके लिए? राष्ट्रपति के लिए। भारत के मुख्य न्यायाधीश जिन्होंने राष्ट्रपति के रूप में काम किया जस्टिस एम हिदायतुल्लाह। राष्ट्रपति राष्ट्रपति होने से पूर्व भारत के उपराष्ट्रपति पद पर आसीन हुए नीलम संजीव रेड्डी। भारत के राष्ट्रपति जिन्होंने लगातार दो वर्ष कार्य किया डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। भारत का राष्ट्रपति नियुक्त नहीं नहीं करता है उपराष्ट्रपति। संसद अब है संसद सदस्य की अयोग्यता के प्रश्न का निर्धार निर्णय ले, लेते समय राष्ट्रपति कार्य करेगा चुनाव आयोग के विचारानुसार काम करता है। अब है देखेंगे प्रशासनिक प्राधिकरण अधिनियम 1985 के अंतर्गत राज्य राज्य प्रशासनिक प्राधिकरण का गठन कर सकता है कौन? संसद। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के संघ के लेखक संबंधित प्रतिवेदन को सर्वप्रथम प्रस्तुत करता है राष्ट्रपति, भारत के राष्ट्रपति को। भारत के संविधान के अधीन भारत के राष्ट्र राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति 123 में अंतर्गत है। उसके बाद देखेंगे प्रेसिडेंशियल ऑर्डिनेंस, राष्ट्रपति का अध्यादेश की अधिकतम संभावित अवधि कितनी है? छः वर्ष, सॉरी छः महीने की है। राष्ट्रपति का भाषण तैयार किया जाता है पीएम और उसके मंत्रिमंडल द्वारा किया जाता है। अब है लोकसभा को विघटित कर सकता है राष्ट्रपति कर सकता है। अब उपराष्ट्रपति के बारे में देख लेते हैं। उपराष्ट्रपति का चुनाव होता है अप्रत्यक्ष रूप से। भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन होता है लोकसभा के सदस्य एवं राज्यसभा के सदस्य निर्वाचित और मनोनीत दोनों सदस्य भाग लेते हैं। अब है भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन केवल लोकसभा के सदस्य द्वारा होता है और केवल राज्यसभा के सदस्य द्वारा होता है। भारत के उपराष्ट्रपति को पदच्युत करने का संकल्प प्रस्तावित किया था केवल राज्यसभा ने।
अब है राज्यसभा का अध्यक्ष होता है भारत का उपराष्ट्रपति। भारत की द्वितीय उच्चतम प्रतिष्ठित पदाधि पदाधि पदधारी पदधारी है। इसके पास अपने पद से जुड़े कोई औपचारिक कार्य नहीं है। राष्ट्रपति की अनुपस्थिति में उसके कार्य करता है एवं राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है। यदि राष्ट्रपति त्याग त्यागपत्र देता है या पदच्युत किया जाता है या उसकी मृत्यु होती है तो वह भारत का जो व्यक्ति है जिसके बारे में पूरा कथन है वह व्यक्ति है भारत का उपराष्ट्रपति है। लोकसभा में गुजरात की सीटें आप देखेंगे तो 26 है, हरियाणा में 10 है, हिमाचल प्रदेश में 4 है और झारखंड में 14 है। अनन्य अनन्य अधिकार जो लोकसभा के हैं, धन विधेयक को पेश करना और मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पारित करना। लोकसभा और चुनाव वर्ष सातवीं लोकसभा जो चुनाव हुआ था 1980 में, ग्यारहवां जो हुआ था उन्नीस सौ छिया उन्नीस सौ छियानवे में, नवा 1989 में और तेरहवां जो हुआ था उन्नीस सौ निन्यानवे में। बिहार में लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है? चालीस। पश्चिम बंगाल में लोकसभा की सीट बयालीस, तमिलनाडु में लोकसभा की सीटें उनतालीस, गुजरात में लोकसभा की सीटें छब्बीस। भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष जी वी माल मावलंकर, लोकसभा के प्रथम महिला स्पीकर मीरा कुमार। निश्चित करता है निश्चित करता है कि एक विधेयक धन विधेयक है या नहीं लोकसभा का अध्यक्ष। लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव प्रस्तुत करने के लिए संसद को सहमति लेने के लिए पचास सदस्य की आवश्यकता है। लोकसभा में दो दो सदस्य निर्वाचित किए जाते हैं त्रिपुरा में। धन विधेयक पुनः स्थापित किया जा सकता है लोकसभा में। लोकसभा की बैठक समाप्त की जा सकती है स्थगन द्वारा, सत्रावसान द्वारा एवं विघटन द्वारा। लोकसभा लोकसभा के सत्र का अवसान करने के लिए प्राधिकृत है राष्ट्रपति। लोकसभा में किसी विधेयक पर आम बहस होती है द्वितीय वाचन में। अब है डी डिलिमिटेशन के बाद यूपी यूपी में निर्वाचकों की संख्या का अनुसार सबसे बड़ा लोकसभा सांसद क्षेत्र है उन्नाव। अब देखेंगे 2009 लोकसभा चुनाव में निर्वाचकों की संख्या मिलियन में है 714। लोकसभा व राज्यसभा प्रतिनिधित्व सबसे अधिक है उत्तर प्रदेश में। संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता लोकसभा के अध्यक्ष करता है। फिर उसके बाद प्रोटेम स्पीकर का, का कर्तव्य है सदस्यों को शपथ दिलाना। अब है लोकसभा अध्यक्ष को उसके कार्यकाल की समाप्ति के पद समाप्ति के पद।
पूर्व पद से हटाया जा सकता है यदि लोकसभा इस आशय का प्रस्ताव पारित कर दे। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय कौन करता है? लोकसभा का अध्यक्ष करता है। लोकसभा का सचिवालय सीधे नियंत्रित होता है लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा। लोकसभा अध्यक्ष स्पीकर अपने का कास्टिंग वोटों का प्रयोग करता है वोट बराबर बराबर होने पर। लोकसभा का स्पीकर अपना त्यागपत्र देता है, लोकसभा के डिप्टी स्पीकर को संबोधित करता है। लोकसभा में पुनर्स्थापित किया जाता है धन विधेयक। प्रथम जनजाति प्रथम जनजाति लोकसभा अध्यक्ष थे पी एन संगमा थे। प्रथम जनजाति लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? पी एम संगमा थे। प्रथम स्पीकर जिसके खिलाफ लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया जी वी मावलंकर थे। लोकसभा और राज्यसभा की गणपूर्ति करता है कुल सदस्य संख्या का एक बटे दस। अनुसूचित जातियों के लिए आरक्षण नहीं अरुणाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर और मेघालय में। लोकसभा के दो सत्रों के बीच अंतराल होना चाहिए कितना? सत्रावसान काल का। लोकसभा की सामान्यतः अवधि के वर्ष होती है पाँच साल। प्रथम बैठक के लिए नियत नियत तिथि से। अब है सत्रावसान से तात्पर्य है लोकसभा के सत्र की समाप्ति करना। संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का पीठासीन होगा लोकसभा का अध्यक्ष। भारतीय संसद की लोक लेखा समिति के चेयरमैन को मनोनीत करता है लोकसभा का अध्यक्ष। लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक आहूत आहूत की जाती है राष्ट्रपति द्वारा। लोकसभा अध्यक्ष के सीधे पर्यवेक्षक के अंतर्गत आता है लोकसभा सचिवालय। सदन में एक सदस्य से स्पीकर बोल स्पीकर बोलने को मना करते हुए दूसरे सदन को बोलने को कह सकता है, इसे कहा जा, जाता है, आप देखेंगे yielding the floor, yielding yielding the floor कहा जाता है। अब राज्यसभा का प्रतिनिधित्व कहाँ कहाँ कितना है? तो राज्यसभा में राजस्थान में दस है, गुजरात में ग्यारह, कर्नाटक में बारह, पंजाब में सात। असम में देखेंगे तो राज्यसभा की सीटों का असम में सात सीटें जाती हैं, छत्तीसगढ़ से पाँच, हिमाचल प्रदेश से तीन, तो उत्तर प्रदेश से इकतीस सीटें जाती हैं। अब है छत्तीसगढ़ से राज्यसभा में स्थान देखेंगे तो पाँच है, झारखंड में छः है, तेलंगाना में सात है, उत्तराखंड में तीन है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद जिसके अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय समझौते को प्रभावी बनाने हेतु संसद राज्य सूची के विषय पर कानून बना सकती है, वह अनुच्छेद देखेंगे दो सौ तिरपन है। अविश्वास प्रस्ताव पर विचार करने का अधिकार नहीं है, राज्यसभा को नहीं है। राज्य आप देखेंगे राज्यसभा के चुनाव के लिए अपेक्षित न्यूनतम आयु कितनी है? तो देखेंगे तीस वर्ष है। राज्यसभा में राज्यसभा में राज्यों का प्रतिनिधित्व किया जाता है उनकी जनसंख्या के आधार पर। राज्यसभा के लिए निर्वाचित निर्वाचित सदस्यों की सबसे कम सबसे कम संख्या सबसे कम कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में है। पहली बार एक सांसद या विधायक को इस आधार पर सदन की सदस्यता से अयोग्य घोषित किया गया कि उसकी अनुमति के बिना किसी साठ साथ लगाकर बैठने की अनु, अनुपस्थिति रहे, वह सदस्य थे राज्यसभा के। राज्यसभा का पदेन सभापति होता है, वो होता है उपराष्ट्रपति होता है। वह सॉरी वह वह सभा जिसका अध्यक्ष उसका सदस्य नहीं होता है, वह होता है राज्यसभा। हाँ, कोई सभा लोकसभा द्वारा विचारार्थ भेजे गए वित्त विधेयक वित्त विधेयक वित्त वित्त विधेयक को राज्य सभा में अधिकतम रोका जा सकता है चौदह दिन के लिए। भारत में एकांकित शक्तियों के अंतर्गत आता है नई अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन। प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह, प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह राज्यसभा सदस्य निर्वाचित हुए थे असम से। राज्यसभा के एक तिहाई सदस्य प्रत्येक दो वर्ष का, दो वर्ष बाद अवकाश ग्रहण कर लेते हैं। सांसद जया बच्चन को राज्यसभा की सदस्यता के लिए अयोग्य ठहराया गया क्योंकि वे अध्यक्ष के रूप में लाभ पाने वाले पद पर आसीन थी उत्तर प्रदेश की फ़िल्म विकास परिषद के द्वारा। वह राज्य वह राज्य सॉरी राज्यसभा में राज्यों को आवंटित स्थानों के आधार पर अवरोही क्रम पर क्रम लगाइए। तो सबसे ज़्यादा देखेंगे आप उत्तर प्रदेश, फिर बिहार, फिर महाराष्ट्र, फिर तमिलनाडु। वर्तमान में उत्तर प्रदेश है, फिर महाराष्ट्र है, तमिलनाडु है, बिहार है और पश्चिम बंगाल है। अब प्रधानमंत्री एवं मंत्रिपरिषद देख लेते हैं। भारत के प्रधानमंत्री को राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है नियुक्त। संविधान के अनुच्छेद पचहत्तर तीन के अनुसार भारत के मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से उत्तरदायित्व किसके प्रति है? लोकसभा के प्रति। भारतीय संविधान के प्रावधानों में मंत्रिपरिषद की नियुक्ति और प्रतिनियुक्ति के लिए विवेचित करता है अनुच्छेद पचहत्तर। हम्म, अब भारत के आर्थिक मामलों कैबिनेट मंत्री का प्रमुख कौन है? प्रधानमंत्री होता है। भारत की वह मंत्री जो संसद के दोनों सदनों में से किसी सदन का भी सदस्य नहीं है, उसे मंत्री के पद पर से मुक्त होना पड़ सकता है छह माह के बाद। मंत्री परिषद सामूहिक रूप से उत्तरदायित्व है लोकसभा के प्रति। अब कैबिनेट में सम्मिलित होते हैं केवल कैबिनेट मंत्री। अपने प्रधानमंत्रित्व काल में लोकसभा के सदस्य थे चंद्रशेखर। वह प्रधानमंत्री जिसने अपने कार्यकाल में संसद का सा, सामना नहीं किया वो थे चौधरी चरण सिंह। अब है भारत के प्रधानमंत्री बनने से पूर्व किसी भी राज्य के मुख्यमंत्री नहीं थे चंद्रशेखर। बा, बा, भारत के बारहवें प्रधानमंत्री देवगौड़ा थे। उप प्रधानमंत्री पद का सृजन हुआ संविधान के प्रावधानों को हटाकर। भारतीय संविधान के अनुच्छेद अठहत्तर में प्रावधान है प्रधानमंत्री के दायित्वों का। मंत्रिपरिषद का वास्तविक नेता कौन है? प्रधानमंत्री है। मानव संसाधन विकास मंत्रालय के विभाग नहीं है, तकनीकी शिक्षा विभाग नहीं है। राज्य के राजकोषीय नीति का निर्धारण करता है वित्त मंत्रालय। भारत की संचित निधि पर भारित नहीं है। भारत के प्रधानमंत्री के वेतन और भत्ते नहीं है।
नहीं है। अब उसके बाद देखेंगे भारत के संविधान में उल्लेखित नहीं है, बजट नहीं उल्लेखित, बजट शब्द नहीं उल्लेखित है। वार्षिक ऐसे कुछ है, वार्षिक विवरण ऐसे कुछ है, वार्षिक वाणिज्य विवरण है शायद। भारत के प्रधानमंत्री का पद एक बार में अधिक समय अंतराल के बाद सुशोभित किया है गुलजारी लाल नंदा, इंदिरा गांधी और अटल बिहारी वाजपेयी ने, एक बार से अधिक। और इसमें यहाँ भी होना चाहिए प्रधानमंत्री मोदी का नाम भी होना चाहिए। हम्म उसके बाद है मंत्रिपरिषद में प्रधानमंत्री सहित मंत्रियों की कुल कुल संख्या लोकसभा के सदस्यों की कुल संख्या से पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं होगी। उक्त प्रावधान अंततः स्थापित किया गया है इक्यानवे संविधान संशोधन 2003 की धारा दो के तहत। प्रधानमंत्री को एक प्रधानमंत्री को एक निर्वाचित निर्वाचित राज्य के रूप में संबोधित किया हिंडन हिंटन ने किया। अब है संसदीय समितियां एवं विभिन्न प्रस्ताव। लोक लेखा समिति के सदस्य देखेंगे तो लोकसभा में पंद्रह, लोकसभा में पंद्रह और राज्यसभा में सत्रह होते हैं। भारतीय संसद की लोक लोक लेखा समिति समीक्षा करती है नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के प्रतिवेदन की। विशेषाधिकार समिति के सदस्य होते हैं पंद्रह। सूचना एवं तकनीकी की स्थायी समिति के अध्यक्ष होते हैं शशि थरूर। वह अनुमोदन जिसके वह अनुमोदन वह अनुमोदन जिसको संसद में प्रस्तुत करने से पहले लोक लेखा समिति का अनुमोदन प्राप्त होना चाहिए वह है अधिक अनु, अनुमोदन। प्राकलन समिति के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? एक वर्ष का। संसद की लोक लेखा समिति की बैठक में उपस्थित होते हैं भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक। ध्यान आकर्षण सूचना के प्रावधान प्राविधान में सीमित में सीमित किया गया स्थगन प्रस्ताव। भारत के मंत्रिपरिषद भारत में मंत्रिपरिषद रख सकती है विश्वास प्रस्ताव। कटौती प्रस्ताव का संबंध किससे है? संघीय बजट से है। आगे देखेंगे अब हम कि संसदीय समिति गठित नहीं की जा सकती अल्पसंख्यक वर्गों के कल्याण के बारे में। लोक ले, लेखानुदान संघ सरकार की अनुमति प्रदान करता है निश्चित अवधि के लिए भारतीय संचित निधि से धन निकालने के लिए। वह वह समिति का अध्यक्ष वह समिति का अध्यक्ष सामान्यतः विपक्षी दल का होता है लोक लेखा समिति का। उसके बाद देखेंगे विभिन्न संविधान संशोधन एवं उसकी प्रक्रिया। दहेज निषेध अधिनियम 1961 लागू किया गया एक जुलाई 1961 के लिए। इसके लिए कहते हैं ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी बुलाई गई थी जो कि 108 में वर्णित है और राष्ट्रपति बुलाता है।
सॉरी, वह संविधान संशोधन जिसके द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी बनाया गया 69। वह वह संविधान संशोधन अधिनियम जो कि जीएसटी यानी वस्तु एवं सेवा कर के नियमों का क्रियान्वयन के लिए आवश्यक प्रावधान करता है, वह 101वां संविधान संशोधन है। भारत के संविधान संशोधन के द्वारा संविधान संशोधन के द्वारा मतदान की उम्र 21 वर्ष से घटा के इक्कीस वर्ष से घटा के अट्ठारह वर्ष की गई इकसठवें संविधान संशोधन द्वारा। भारतीय संविधान में संवैधानिक संशोधन के द्वारा भाग नौ भी जोड़ा गया, वो 97वां संविधान संशोधन के माध्यम से। नागरिकता संशोधन विधेयक 2019 को संसद में पेश किया गया 11 दिसंबर 2019 को। भारत के स्थानीय शासन के इतिहास में एक बार एक आधार स्तंभ के रूप में माना जाता है तिहत्तरवां संविधान संशोधन। तिहत्तरवें संविधान संशोधन में अति अपेक्षित संवैधानिक दर्जा प्रदान किया पंचायतों को। वह संवैधानिक संशोधन जिसके द्वारा भारतीय भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 में सहकारी समिति शब्द जोड़े गए, वो है 97 संविधान संशोधन के द्वारा। अब है ग्यारहवा ग्यारहवें मौलिक कर्तव्यों को भारतीय संविधान में शामिल किया गया वर्ष दो हज़ार दो हज़ार सन 2002 में। एक संवैधानिक संशोधन जो मौलिक कर्तव्यों से संबंधित है बयालीसवां संविधान के बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा नीति निर्देशक तत्व को में नहीं जोड़ा गया समान आचार संहिता। संविधान के तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संशोधन उत्तरदायित्व हैं राज्य निर्वाचन आयोग, जिला निर्वा जिला नियोजन समिति एवं राज्य वित्त आयोग के सृजन के लिए। दिल्ली नेशनल कैपिटल क्षेत्र है सिक्सटी नाइन संविधान संविधान 1951 के द्वारा। संविधान का बावनवा संशोधन है किससे? दल बदल कानून से है। चौरासीवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा लोकसभा की कुल सदस्य सीटों की संख्या 1971 की जनगणना के आधार पर की गई थी। ये तब तक बदली नहीं जाएगी जब तक एक विशेष जब एक विशेष वर्ष के बाद पहली जनगणना ना हो जाए, तो वो वर्ष है 2026 है। अब है कि लोकसभा और राज्य विधानसभा में अनुसूचित जातियों तथा अनु तथा अनुसूचित जनजातियों के आरक्षण से संबंधित है सिक्सटी सॉरी सेवेंटी नाइनवा संविधान संशोधन। भारत के संविधान का तिरानवेवा संशोधन संबंधित है केंद्रीय शिक्षा संस्थानों में प्रवेश के आरक्षण से संबंधित। भारतीय संविधान के सॉरी भारतीय संसद के दोनों सदनों द्वारा अलग अलग विशेष बहुमत से पारित होना आवश्यक है। साधारण विशेष साधारण संविधान संशोधन दोनों सदनों से विशेष बहुमत से।
अब है भारत की सरकारी भाषा संबंधित प्रावधानों का संशोधन हो सकता है सामान्य बहुमत से। संविधान संशोधन की पह, पहल की जा सकती है संसद के किसी भी सदन में। भारत में 2013 का क्रियान्वयन, भारत में 2013 तक क्रियान्वयन हो चुका था 98 संविधान संशोधन। फरवरी 2020 तक 104 संविधान संशोधन हो चुके हैं। शिक्षा जो प्रारंभ में राष्ट्र सूची का विषय है उसमें समवर्ती सूची, समवर्ती सूची में स्थानांकित किया गया है बयालीसवें संविधान संशोधन को। भारत, भारत में एक नए राज्यों के सृजन के प्रयोजन के लिए भारत के संविधान का संशोधन पारित होना चाहिए संसद के साधारण बहुमत से। संविधान के बारहवां परिशिष्ट जोड़ा गया चौहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा। अब देखते हैं कि चौरानवेवा संविधान संशोधन जो 2006 में हुआ था वो उसमें अनुच्छेद, उसमें क्या संशोधन किया गया था, अनुच्छेद एक सौ चौंसठ में संशोधन। पंचानवे संविधान संशोधन जो 2009 में किया गया उसमें अनुच्छेद 334 में संशोधन किया गया। अब है छियानवेवा संविधान संशोधन जो 2011 में किया गया उसमें आठवीं अनुसूची में संशोधन किया गया। और साथ ही देखेंगे एक सौ तीनवां संविधान संशोधन जो था वह अनुच्छेद 15 में संशोधन किया गया। अब है वरीयता क्रम। योजना आयोग के उपाध्यक्ष को भारत सरकार की सरकारी वरीयता क्रम के महत्व का दर्जा दिया गया है, भारत के कैबिनेट मंत्री के मंत्री पद के समान। अब राज्यपाल और उपराज्यपाल के बारे में है। हम्म, अभी समय कितना हो रहा है देखते हैं, एक घंटे इकतीस मिनट हो जाए, आधे घंटे में हो जाएगा ये भी। राज्य का प्रमुख होता है राज्यपाल। भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ बासठ में शीर्षक के अंतर्गत आता है राज्यों की कार्यपालिकी शक्ति का विस्तार। संविधान में अनुच्छेद जिसके अंतर्गत किसी राज्य का राज्यपाल विधानमंडल के अवकाश के दौरान अध्यादेश जारी करता है वो है अनुच्छेद 213। जब एक व्यक्ति जब जब एक ही व्यक्ति को दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल नियुक्त किया जाता है तो उस राज्यपाल को जो संदेह उपलब्धियां और भत्ते मिलते हैं उसे इसे उन राज्यों के बीच ऐसे अनुपात में आवंटित किया जाता है जैसे राष्ट्रपति आदेश द्वारा अवधारित करें। उसके बाद देखेंगे कि विधानसभा में सरकार को अपना बहुमत सिद्ध करने को कहने के लिए मुख्यमंत्रियों को बर्खास्त करने के लिए भारत के राष्ट्रपति के विचार किसी विधेयक को आरक्षित करने के लिए लिए गए लिए गए विधाय लिए गए विधायी विधायिका द्वारा पारित किसी विधेयक को पुनर्विचार हेतु वापस करने के लिए मंत्रिपरिषद के परामर्श से स्वतंत्र स्वतंत्र कार्य कर सकता है राज्य का राज्यपाल। अनुच्छेद 170 के उस प्रावधान का अपवाद है जिसमें एक राज्य की विधानसभा के गठन में साठ से कम सदस्य नहीं होंगे। सिक्किम राज्य का पंचायतों को पंचायतों को वित्तीय स्थिति का पुनरावलोकन करने के लिए वित्त आयोग का गठन किया गया संबंधित राज्य का राज्यपाल। स्वतंत्र रूप से किसी राज्य का सर्वप्रथम महिला राज्यपाल बनी वो थी सरोजिनी नायडू। राजस्थान के राज्यपाल जिन्हें बर्खास्त किया गया हुआ था रघुकुल तिवारी। अब देखेंगे उसके आगे कि किसी राज्य के राज्यपाल द्वारा जारी ऑर्डिनेशन का अनुमोदन होना आवश्यक है राज्य की विधायिका द्वारा। राज्यपाल को पद की शपथ ग्रहण करवाता है उच्चतम न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश करवाता है। अब स्टार्ट हो रहा है राज्य की विधानमंडल। ऐसी पर, ऐसी परिस्थिति में जब राज्य विधानसभा के अध्यक्ष को अपनी सीटें अपनी सीट रिक्त करनी हो, वह अपना त्यागपत्र अपने हस्तलेख से में हस्ताक्षरित सहित सौंपेगा राज्य के विधानसभा के उपाध्यक्ष को। राज्य विधानमंडल की बैठक आयोजित करने के लिए कोरम गणपूर्ति है दस सदस्य या कुल सदस्य का दसवां हिस्सा जो भी अधिक हो। अब देखेंगे विधानसभा में सदस्य संख्या देखेंगे, गोवा में चालीस है, उत्तराखंड में सत्तर है, मणिपुर में साठ है, उत्तर प्रदेश में चार सौ तीन। वर्ष उन्नीस सौ वर्ष उन्नीस सौ छप्पन में में पुनर्गठित राज्य की द्विसदनीय विधायिका थी पाँच। भारत के किसी राज्य की विधानसभा में अधिकतम सदस्य हो सकते हैं पाँच सौ। राज्य की आकस्मिक निधि की निधि की स्थापना की के लिए उत्तरदायित्व है किसी राज्य का विधानमंडल। उत्तराखंड गठन के बाद उत्तर प्रदेश की विधानसभा क्षेत्र शेष बची थी चार सौ तीन। विधान परिषद किसी साधारण विशेष विधेयक को रोक सकती है, चार माह के लिए रोक सकती है। विधान परिषद जो है साधारण विधेयक को चार माह तक रोक सकती है। अब हम पढ़ेंगे कि विधानसभाओं के विघटन के बाद भी उसका स्पीकर पद पर बना रहता है। विधानसभा के विघटन के बाद गठित विधानसभा की पहली बैठक के ठीक पूर्व तक विधानसभा की सर्वाधिक संख्या संख्या है उत्तर प्रदेश में कितनी है? चार सौ तीन है। किसी राज्य की विधान परिषद की स्थापना और समाप्ति का प्रावधान भारतीय संविधान के अनुच्छेद 169 में है। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जिसके अंतर्गत राज्यों में राज्यों में विधान परिषद की स्थापना या समाप्ति की व्यवस्था की गई अनुच्छेद 169 में की गई है। मुख्यमंत्री और मंत्रिपरिषद देख लेते हैं। मुख्यमंत्री से संबंधित सही कथन नहीं है, वह राज्यपाल द्वारा औपचार औपचारिक नियुक्ति पाता है।
किसी राज्य के मुख्यमंत्री से संबंधित एक सही कथन है, राज्यपाल मुख्यमंत्री की सलाह पर अपने समस्त कृत्यों का उपयोग करता है। राज्य सरकार के मंत्रियों के वेतन एवं भत्ते का निर्धारण करता है, राज्य विधानसभा द्वारा होता है। संविधान का वह अनुच्छेद जो मुख्यमंत्री के दायित्व को दायित्वों को परिभाषित करता है, वह आप देखेंगे अनुच्छेद 167 है। राज्य, कुछ राज्य हेतु विशिष्ट उपबंध। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 371 द्वारा भारतीय राज्यों के लिए विशेष प्रावधान करता है। इस अनुच्छेद के अंतर्गत नहीं है, केरल नहीं है। दिल्ली की विधानसभा विभाजित है सत्तर भागों में। दिल्ली एनसीआर को छोड़कर भारत के संघीय क्षेत्र में छह, वर्तमान में दिल्ली को छोड़कर सात हो गए हैं, लेकिन अभी जो देखेंगे आठ है, ये पुराना प्रश्न है। हम्म, जम्मू एवं कश्मीर के मुख्यमंत्री की कार्य अवधि होती है छह वर्ष की थी उस समय, लेकिन अभी समाप्त हो गया है। जम्मू और कश्मीर राज्य के कार्यपालिकी अध्यक्ष का पद नाम सन 1965 में सदर ए रियासत से राज्यपाल में बदल दिया गया जम्मू और कश्मीर के संविधान में छठवें संशोधन द्वारा। भारतीय भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ सत्तर संबंधित है जम्मू और कश्मीर से है। अनुच्छेद जन अनुसूचित जनजातियों के सर्वाधिक प्रतिनिधित्व निर्वाचन करता है मध्य प्रदेश में। अब देखेंगे राज्यसभा जम्मू एवं जम्मू एवं कश्मीर विधानसभा विधानसभा के राज्य विधानमंडल में किसी भी जाति के लिए आरक्षण नहीं था। भारत के सर्वाधिक अनुसूचित जाति वाला प्रदेश कौन सा था? उत्तर प्रदेश। भारत में संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर खा में विशेष उपबंध किया गया असम के लिए किया गया है। भारत का वह राज्य जहां समानता कॉमन सिविल कोड लागू है वह है गोवा। अब न्यायपालिका या जुडिशरी संबंधित देख लेते हैं। हाँ, अभिलेख का आ, अभिलेख का न्यायालय दोनों सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालय है। हाँ, वह निर्णय जिसमें मा, मानवीय सर्वोच्च माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने भारतीय बार काउंसिल के दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम 2016 की धारा 23 का अनुपालन विधि विधि विश्वविद्यालय को सुनिश्चित करने का आदेश दिया, वो था दिव्यांगजन अधिकार समूह व अन्य बनाम भारत संघ व अन्य 2018। भारत के उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि करने की शक्ति निहित है संसद में। सर्वोच्च न्यायालय में एक न्यायाधीश का त्यागपत्र संबोधित होता है राष्ट्रपति को। अब देखेंगे कि भारत का संघीय भारत का संघीय न्यायालय स्थापित किया गया था उन्नीस सौ सैंतीस को। भारत के सर्वोच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति करता है राष्ट्रपति करता है। सर्वोच्च न्यायालय के तदर्थ सर्वोच्च न्यायालय के तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति होती है जब होती है जब न्यायालय के किसी सत्र के लिए न्यायाधीश का कोरम पूरा नहीं होता है तब। मैं भारत के संविधान के प्रति सच्ची विश्वास और सच्ची निष्ठा रखूंगा, भारत की संप्रभुता और अखंडता को बनाए रखूंगा, अपने पद कर्तव्यों का निर्वहन करूंगा, संविधान और कानून की रक्षा करूंगा। यह शपथ ली जाती है भारत के मुख्य न्यायाधीश द्वारा ली जाती है।
है। उच्चतम न्यायालय के संविधान में निर्वाचन से संबंधित मामले की सुनवाई करने के लिए न्यायाधीशों की संख्या कम से कम होनी चाहिए पाँच। उच्चतम उच्चतम तथा उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति तथा स्थानांतरण के लिए परामर्श प्रक्रिया से के संबंध में राष्ट्रपति को उच्चतम न्यायालय को एक अभि अभिदेशन दिया है। खंड एक अनुच्छेद एक सौ तिरालीस एक सौ तिरालीस के अंतर्गत दिया गया है, यहाँ तक दिया गया है। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश का वेतन निर्धारित करता है संसद द्वारा। केंद्र तथा राज्य के विवादों का समाधान करना भारतीय सर्वोच्च न्यायालय के जिस क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आता है वह है प्रारंभिक क्षेत्राधिकार। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जो संवैधानिक विवादों को सम, को सर्वोच्च न्यायालय के अपीली क्षेत्रों क्षेत्राधिकार से संबंधित है वह एक सौ चौंतीस ए को मिलाकर अनुच्छेद 132 को पढ़ना है। सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्चतम न्यायालय दोनों के अधिकार क्षेत्र में आते हैं मूल अधिकार का संरक्षण। भारत के सर्वोच्च न्यायालय के सर्वोच्च न्यायालय ने संविधान के मूलभूत ढांचे के सिद्धांत से स्पष्ट किया केशवानंद भारती वाद उन्नीस सौ तिहत्तर में। भारत का सर्वोच्च न्यायालय एक अभिलेखी न्यायालय, इसका आशय किससे है? इसमें सभी निर्णयों का, का साक्ष्यात्मक मूल्य होता है और इस पर किसी भी न्यायालय पर प्रश्न नहीं लगाया जा सकता है। अपने निर्णयों को परिवर्तित करने का अधिकार सर्वोच्च न्यायालय को है। भारत के संविधान की मूल ढांचे यानी बुनियादी ढांचे का आधार है न्यायिक व्याख्या। हाल ही में उच्चतम न्यायालय के ने में प्रवासी पंचाट निर्धारण अधिनियम उन्नीस सौ तिरासी को केंद्र के पावन कर्तव्यों का उल्लंघन के आधार पर संवैधानिक घोषित किया गया अनुच्छेद 355 के द्वारा। जनहित याचिका की की शुरुआत की गई न्यायिक पहल पर। भारत में न्यायिक सक्रियता संबंधित है जनहित याचिका। प्रत्यक्ष बंदी बंदीकरण प्रत्यक्ष बंदीकरण अधिनियम के अंतर्गत एक व्यक्ति एक व्यक्ति एक व्यक्ति एक व्यक्ति बिना मुकदमा चलाए बिना मुकदमा चलाए बंदी बनाया जा सकता है, तीन माह के लिए बंदी बनाया जा सकता है। उसके आगे देखेंगे, उच्चतम न्यायालय मूलभूत अधिकारों के अनुपालन के अनुपालन के लिए जारी कर सकती है पाँच रीट याचिका। अब न्यायालय के न्यायालय में न्यायालय में कार्यवाही लंबी होने की दिशा में लागू की जा सकती है उत्प्रेषण रीत। एक व्यक्ति याचिका को न्यायपालिका द्वारा जारी किया जा सकता है तथा जिसमें न्यायपालिका कार्यपालिका को कहा जा सकता है कि वह कार्य करे जो उसे प्रदत्त शक्तियों के अंतर्गत करना चाहिए। इस रीट को कहते हैं मैंडमस यानी पर, परमादेश कहते हैं।
जब सर्वोच्च न्यायालय किसी व्यक्ति अथवा संस्था को उसके दायित्व के निर्वहन हेतु लेख जारी करता है तो उसे कहते हैं परमादेश। मूल अधिकारों मूल अधिकारों के प्रवर्तन हेतु प्रवर्तन हेतु अधिकार प्राप्त है सर्वोच्च एवं उच्च न्यायालय को। नैसर्गिक न्याय की ओर ध्यान ध्यान नहीं दिया जाता परमादेश रीट परमादेश रीट में। अब है उच्चतम न्यायालय द्वारा आज तक दूसरी बार सबसे बड़ी खंडपीठ बनी है, गोलकनाथ केस पे बनी है, जो कि ग्यारह जजों की थी। तेरह जजों का किसमें था? केशवानंद भारती में था। भारत के उच्चतम न्यायालय ने संपूर्ण कार्यवाही अंग्रेजी भाषा में होगी, यह विहित है भारतीय संविधान के की धारा 348 में है। उच्चतम न्यायालय के अवधारणित किए गए अनुच्छेद बहत्तर तथा एक सौ इकसठ के अंतर्गत दाखिल किए गई दया याचिका उनकी प्राप्ति के प्रति माह के भीतरी निस्तारण कर दी जानी चाहिए, क्योंकि क्योंकि अवांछित देरी न्याय व्यवस्था में विश्वास को कम करती है। यह शेर सिंह बनाम भारत सिंह वाद का निर्णय था। उच्चतम न्यायालय के अधिनिर्धारित किए गए संप्रभुता उन्मुक्तों का सिद्धांत मूल अधिकारों के अतिक्रमण के लिए प्र, प्रतिकर अभिकरण किए जाने वाली कार्यवाही पर लागू होता है। नील नीलवती बे, बेहरा, बेहरा बनाम उड़ीसा राज्यवाद में सर्वोच्च न्यायालय के सरकार ने कन्या भ्रूण हत्या के विरोध विधि के पूर्ण पूर्ण निश्चय के साथ क्रियान्वित करने को निर्देश दिया है। सेहात बनाम भारत संघ वाद में दिया है। अभी जो वाद वाले प्रश्न हम छोड़ सकते हैं क्योंकि जो पीसीएस जे में आए हुए हैं इनसे उतना मतलब नहीं है। पीसीएस जे जे लोअर देख सकते हैं ये। हाँ, उच्चतम न्यायालय ने पी एन संगमा बनाम प्रणब मुखर्जी का वाद सुना तीन दो के बहुमत से। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन तथा भत्ते भारित होते भारत की संचित नीति में। भारत के उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि की जा सकती है, संसद के द्वारा की जा सकती है। अब ये भी जे पीछे। अब है उच्च उच्च न्यायालय में अपार और कार्यकारी न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जा सकती है, परंतु ऐसी नियुक्ति की अवधि दो वर्ष से अधिक नहीं हो सकती है। जो कार्यकारी न्यायाधीश की नियुक्ति दो वर्ष से ज़्यादा नहीं हो सकती है। उच्चतम न्यायालय के उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए आहत है, इसमें पैंतीस वर्ष की आयु पूरी कर ली हो। संविधान संविधान की व्याख्या से संबंधित सभी विवाद सर्वोच्च न्यायालय के पास लिए जा सकते हैं। इसके प्रारंभिक क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आता है। वह न्यायालय जिसमें एक तदर्थ न्यायाधीश नियुक्त करने का प्रावधान है वह है सर्वोच्च न्यायालय है। भारतीय संविधान का संरक्षक तथा नागरिकों के मौलिक अधिकार का रक्षक न्यायालय है। बेस्ट बेस्ट बेकरी मामले में प्रमुख गवाह जाहिरा शेख को सर्वोच्च न्यायालय द्वारा सजा दी गई, वो दी गई न्याय न्यायालय के समक्ष अपने बयान के बार बार मुकरने पर न्यायालय की अवमानना के लिए दिया गया है।
अब देखते हैं उच्च न्यायालय गठन शक्ति और क्षेत्राधिकार देखते हैं। वह वह अनुच्छेद जो यह प्रावधान करता है कि उच्चतम न्यायालय द्वारा घोषित कानून भारत के सिर, भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर सभी न्यायालय के लिए बाध्यकारी है, वह है अनुच्छेद 141 है। पूर्वोत्तर में वह चार राज्य जो समान रूप से गुवाहाटी उच्च न्यायालय से संबंधित है, वह असम, नागालैंड, मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जिसमें केंद्र में केंद्र शासित प्रदेशों के लिए उच्चतम न्यायालय का प्रावधान है, वो है अनुच्छेद 241 है। भारत की उच्च न्यायालय की संख्या है 21, वर्तमान में हो गई 25, अब धीरे धीरे बढ़ रही है। सबसे अधिक बेंच है बनी है गुवाहाटी उच्च न्यायालय में। बॉम्बे, मद्रास और कलकत्ता में उच्च न्यायालय की स्थापना हुई है अठारह सौ इकसठ में। उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त जज को पेंशन दी जाती है भारत के संचित निधि से। व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए उच्च न्यायालय जारी कर सकता है बंदी प्रत्यक्षीकरण पीठ। उच्चतम न्यायालय को संवैधानिक अधिकार, संवैधानिक संवैधानिक अधिकार, सांविधिक अधिकार और मौलिक अधिकार के अंतर्गत आता है परमादेश जारी करने की शक्ति। भारत भारत में एक उच्च न्यायालय के संबंध में सही कथन है, सही कथन नहीं है, वो है उच्च उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राज्यपाल करता है। राज्य के उच्च राज्य के उच्च न्यायालय का मुख्य क्षेत्राधिकार नहीं है, परमादेश संबंधित क्षेत्राधिकार नहीं है। कार्यकारी न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है उच्चतम न्यायालय। अधीनस्थ न्यायालय का अधीनस्थ न्यायालय एवं प्राधिकरण राज्य के राज्यपाल द्वारा राज्य के उच्च न्यायालय के परामर्श से ली जाती है जिला अधिकारियों की नियुक्ति। राज्य एवं सत्र दोनों न्यायाधीश काम करते हैं नियंत्रण में राज्य के उच्च न्यायालय में। परिवार न्यायालय अधिकतम उन्नीस सौ चौरासी के आधार पर की गई है पारिवारिक न्यायालय की स्थापना। अब है स्थानिक शासन यानी लोकल गवर्नेंस, पंचायती राज से संबंधित प्रश्न आएंगे इसमें। है पंचायती राज संस्थानों में महिलाओं के लिए आरक्षित सीटों का प्रावधान है दो सौ तिरालीस डी थ्री में किया गया है। भारत में पंचायती राज व्यवस्था का शिल्पकार है बी आर मेहता है। बी आर मेहता उन्नीस सौ छप्पन, अशोक मेहता उन्नीस सौ सतहत्तर, जी वी के समिति उन्नीस सौ पचासी, एम एल सिंधिया समिति उन्नीस सौ छियासी, बलवंत राय मेहता उन्नीस सौ सत्तानवे, अशोक मेहता उन्नीस सौ सतहत्तर, एम एल सिंधिया समिति उन्नीस सौ छियासी, पी के थुंगन समिति उन्नीस सौ अट्ठासी है। भारत के संविधान के अंतर्गत कोई भी व्यक्ति ग्राम पंचायत का सदस्य हेतु निर्वाचित हो सकता है यदि उसकी आयु पूरी कर ली हो 21 वर्ष। पंचायतों के समस्त चुनाव का संचालन करता है राज्य निर्वाचन आयोग करता है। पंचायती राज पर अशोक मेहता समिति 1977 के प्रमुख सिफारिशों के संदर्भ में क्या है? पंचायती राज्य को तीन स्तरीय व्यवस्था के स्थान पर दो स्तरीय किए जाने की बात कही थी। पंचायती राज के अनुशासन किया गया है बलवंत राय मेहता की रिपोर्ट उन्नीस सौ सत्तावन के द्वारा। पंचायतों के अध्यक्ष पद के लिए आरक्षण का अधिकार है लिंग और जाति के आधार पर। ग्राम पंचायतों द्वारा लगाए जाने वाला कर स्थानीय मेला पर होता है।
ग्राम पंचायतों की आय का साधन नहीं है, कृषि आय पर नहीं है। पंचायती राज सर्वप्रथम आरंभ किया गया था राजस्थान में। पंचायती राज प्रणाली है स्थानीय सुशासन की, प्रत्यक्ष रूप से जनता द्वारा निर्वाचित किए जाते हैं पंचायती, पंचायत समिति के सदस्य। संविधान के, संविधान के प्रावधानों के अंतर्गत पंचायती चुनाव कराने का निर्णय किया किसने? राज्य सरकार द्वारा किया गया था। है अक्टूबर, अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में पंचायती राज भारत के सर्वप्रथम आरंभ किया गया, राजस्थान में किया गया। पंचायतों, पंचायतों की संरचना से, पंचायतों की संरचना से बाबत उप, उपबंध करने का अधिकार राज्य का विधानमंडल का है। पंचायती राज व्यवस्था अपनाई गई है लोकतंत्र की शक्तियों के विकेंद्रीकरण के लिए। पंचायतों एवं नगर पालिकाओं के संबंध में भारतीय संविधान का प्रावधान उन्नीस सौ तिरानवे में किया गया। अब है जनता द्वारा प्रत्यक्ष निर्वाचित होते हैं प्रधान और पंच प्रत्यक्ष रूप से होते हैं। स्थानीय स्तर पर स्वशासन के लिए स्वशासन की एवं लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण की व्यवस्था की गई है पंचायती राज में। संविधान के अंतर्गत पंचायतों में महिलाओं के एक तिहाई प्रतिनिधित्व की गारंटी है अनुच्छेद दो सौ तिरालीस में। जिला समिति की संतुष्टि पर देश, देश में पंचायती राज लागू किया गया था। उसके अध्यक्ष कौन थे? बलवंत राय मेहता थे। पंचायती राज को संवैधानिक स्थिति प्रदान करने की, की सिफारिश की गई थी एम एल सिंधिया द्वारा। संवैधानिक अधिकार ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एम एल सिंधिया साहब सास संवैधानिक सास सिंधिया याद रखिएगा। पंचायती राज संस्थान में से संबंधित नहीं है, पी वी एन राव समिति संबंधित नहीं है। अशोक मेहता समिति ने पंचायती राज की समिति की दो स्तरीय की थी। भारतीय संविधान के तिहत्तरवें संविधान संशोधन शामिल जिला पंचायत, क्षेत्र पंचायत और ग्राम पंचायत से है। पंचायती चुनाव में अनुसूचित जाति के लिए पदों का आरक्षण लागू होता है अरुणाचल प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में जिला योजना, जिला योजना में सम्मिलित किए जाते हैं नगर पंचायत। उत्तर प्रदेश में पंचायती राज संस्थानों में महिलाओं के लिए आरक्षण स्थानों में कुल एक बटा तीन स्थान है, एक तिहाई स्थान सॉरी। महिलाओं के आरक्षण के लिए तैंतीस परसेंट आरक्षण का संवैधानिक प्रावधान इस समय लागू है स्थानीय निकायों में। स्थानीय शासन की एक विशेषता नहीं है, केंद्रीकृत मंडल नहीं है, पंचायती राज संस्था नहीं है, नागालैंड में नहीं है। पंचायती राज, पंचायती राज संस्था में न्याय पंचायतों को किसी, किसी को बंदी बनाए रखने की सजा देने का अधिकार है, बिहार राज्य में है। एक पंचायत से संबंधित नहीं है, चौहत्तरवां संविधान से पंचायत से नहीं, नगर पालिका संबंधित है ये। अब भारत में पं-, प्रत्येक पंचायत का कार्यकाल, कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। अपने प्रथम अधिवेशन के निर्धारित निधि तिथि के अनुसार पंचायती निर्वाचन हेतु राज्य निर्वाचन आयोग नियुक्त करता है राज्य का राज्यपाल। पंचायत के विघटन के उपरांत वह अवधि जो नए नए चुनाव संपन्न कराए जाते हैं वो छः माह के अंदर कराए जाते हैं। पंचायती राज किसी विशिष्ट सिद्धांत पर फंक्शन, फंड सेट पर आयोजित करता है, उसे कहते हैं लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण। भारत के संविधान का वह अनुच्छेद जो ग्राम पंचायत में से संबंधित है वह अनुच्छेद चालीस है। अब पी के थुंगन उन्नीस सौ 1988, Ashok Ashok Mehta 1977, B R Mehta 1957, M L Scindia 1968 है। पंचायती राज पर गठित समितियों का कालानुक्रम बी आर मेहता है, उसके बाद अशोक मेहता, राव और एम एल सिंधिया समिति है। B R Mehta 1977, G V K समिति 1985, एम एल सिंधिया समिति 1986, पी के थुंगन समिति 1988। अब नगरीय प्रशासन देख लेते हैं। भारत में प्रथम नगरीय नगरीय नगर निगम स्थापित किया गया कहाँ? मद्रास में। नगरीकरण वक्र की त्वरित अवस्था कहा जाता है द्वितीय अवस्था को। राष्ट्रीय विस्तार सेवा संबंधित है विकास खंड से। नगर पालिकाओं को संवैधानिक परिस्थिति दी गई संविधान के चौहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बावन के सॉरी बानवे के द्वारा। संविधान का वह भाग जो नगर पालिका से संबंधित है वह देखेंगे भाग नौ ए है। किसी राज्य के नगर पालिका का सीमा क्षेत्र अधिसूचित करने के लिए सक्षम है संबंधित राज्य का राज्यपाल। अब है ग्राम नगर और इकाई मछली नगर निगम, शहरी मछली शहर नगर पंचायत, डुंडला नगर पा, नगर पालिका परिषद और सैफई जो है क्षेत्र समिति है। अब है सहकारी समिति। भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ तिरालीस जेड जे के अनुसार सहकारी समितियों के निर्देशकों की अधिकतम संख्या होती है कितनी? इक्कीस। सहकारी संगठनों में सदस्यों को मत देने का अधिकार है प्रत्येक सदस्य द्वारा प्रदत्त वित्तीय ऋण और सम्मिलित करते हुए के अनुपात में। अब संवैधानिक निकाय देख लेते हैं, कौन कौन संवैधानिक निकाय है वो देख लेते हैं। अब भारत के प्रथम मुख्य निर्वाचन आयोग कौन थे? कुमार सुकुमार सेन प्रथम मुख्य निर्वाचन आयुक्त थे। भारत की पहली महिला मुख्य निर्वाचक आयुक्त रमा देवी थी। भारतीय संविधान के राज्य निर्वाचन आयोग के गठन का प्रावधान अनुच्छेद दो सौ तिरालीस के में किया गया था। राज्य विधानसभा का निर्वाचन संचालन करता है भारत का निर्वाचन आयोग। निर्वाचन आयुक्त हटाए जा सकते हैं मुख्य निर्वाचन आयुक्त के परामर्श पर राष्ट्रपति द्वारा। भारत के मुख्य भारत के मुख्य निर्वाचन आयोग की पदावधि होती है छः वर्ष या पैंसठ छः वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु जो पहले भी हो जाए। मुख्य चुनाव आयोग आयुक्त को पदच्युत किया जा सकता है संसद के दोनों सदनों दोनों सदनों के संयुक्त सॉरी सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से प्रमाणित कदाचार के आधार पर चुनाव चुनाव की अधिसूचना जारी करना संबंधित होता है। आप देखेंगे चुनाव आयोग के द्वारा नौ नौ युवकों द्वारा 18 वर्ष की आयु पर मताधि पर मताधिकार पर पहली बार प्रयोग किए गए आम चुनाव तो कौन सा? 1989 का था। कौन सा था वो? 1989 का था। अब देखेंगे निर्वाचन आयोग ने तीन सदस्यीय आयोग बनाया कब? 1989 में बनाया। भारत की संचित निधि पर लगाए जाने वाले अनिवार्य व्यय भार नहीं है भारत के निर्वाचन आयोग के सदस्यों के वेतन और पेंशन। संविधान का वह अनुच्छेद जो जो निर्वाचकों के अधीक्षण, निर्देशन और नियंत्रण पर का अधिकार निर्वाचन आयोग में निहित करता है वह है अनुच्छेद तीन सौ चौबीस।
भारतीय संविधान का वह भाग जो निर्वाचन एवं निर्वाचन पद्धति का उल्लेख करता है वह है पंद्रहवां भाग है। याद रखिएगा, पंद्रहवां भाग किसके लिए है? निर्वाचन से संबंधित है। अब वित्त आयोग के बारे में देख लेते हैं। पंद्रहवें वित्त आयोग की सिफारिश 2021 से लेकर 2025-26 तक रहेगी। भारत के प्रमुख भा, भा, भारत के चुनाव आयोग द्वारा अक्टूबर 2021 में सभी मतदाता केंद्र में डिजिटल मैपिंग के लिए शुरू किया गया गरुड़ ऐप। गरुड़ ऐप किससे है? याद रखिएगा, डिजिटल मैपिंग के लिए है। भारत के वित्त आयोग की प्राथमिक कर्तव्य है संघ और राज्यों के मध्य कर राजस्व के वितरण हेतु सिफारिश देना। क्या है? सिफारिश देना है। भारत में वित्त आयोग का प्राथमिक कर्तव्य क्या है? संघ और राज्यों के मध्य कर राजस्व के, के वितरण हेतु सिफारिश करना। भारत के प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष थे के सी नियोगी थे। पंद्रहवें वित्त आयोग द्वारा निर्धारित करों के क्षैतिज वितरण के मापदंडों के अंतर्गत मापदंड को उच्चतम भार प्रतिशत है आय दूरी पर। बारहवें वित्त आयोग के ने सुझाव दिया है कि केंद्र और राज्य के राजस्व में घाट घटाकर शून्य करना है वर्ष 2008-9 तक है। केलकर समिति समिति थे वित्त विभाग से। चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष वी why we Reddy थे। भारत सरकार ने दिनांक दो एक दो हज़ार तेरह को गठित किया चौदहवां वित्त आयोग। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक देख लेते हैं। भारत के नियंत्रक लेखक एवं महा महालेखा परीक्षक ऑडिट रिपोर्ट का परीक्षण करते ले, लोक लेखा समिति करती है। वह वर्ष जब अकाउंटिंग एंड ऑडिटिंग यानी लेखा परीक्षण से अलग किया गया तथा नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का कार्यकाल केवल सरकारी लेखों तथा तक सीमित रखा गया, वो था 1976। अब नियंत्रक और महालेखा परीक्षक द्वारा की गई टिप्पणियों पर कार्रवाई करने की प्रथम जिम्मेदारी बनती है संसद की। अब देखते हैं भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के पद का सृजन किया गया संविधान द्वारा। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का कार्यकाल था छह वर्ष पैंसठ इसकी आयु जो भी पहले हो जाए। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक से संबंधित सही नहीं है, उनका राष्ट्रपति पदच्युत कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। लोक लोक निधि का अभिभावक कहा जाता है नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का एक मित्र एवं मार्गदर्शी है लोक लेखा समिति। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की टीका टिप्पणी पर उचित कार्रवाई करने की अंतिम जिम्मेदारी संसद की है। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक महालेखा परीक्षक भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति करता है भारत का राष्ट्रपति। भारत संविधान का वह अनुच्छेद जो भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक की नियुक्ति का प्रावधान करता है वह अनुच्छेद 148 है। अब संघ एवं राज्य लोक सेवा आयोग के बारे में देख लेते हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद के अंतर्गत संघ लोक सेवा आयोग के राष्ट्रपति द्वारा बन गए।
सेवा किसी रा किसी स्तर से पद से हटाने के लिए अधिकृत है केंद्र सरकार द्वारा। संघ लोक सेवा आयोग अपनी वार्षिक प्रतिवेदन सौंपता है राष्ट्रपति को। किसी राज्य लोक सेवा आयोग के कार्यों को उनके अनुमोदन से संघ लोक सेवा आयोग को सौंपा जाता है भारत के राष्ट्रपति से। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में व्यय भारित होता है कहाँ? भारत की संचित निधि पर। अखिल भारतीय सेवाओं की श्रेणी कितनी है? तीन है। अब देखते हैं अनुसूचित जाति एवं जनजाति हेतु राष्ट्रीय आयोग के बारे में देख लेते हैं। वह राज्य जिसमें अनुसूचित जातियों के प्रशासन हेतु छठी अनुसूची के प्रावधानों को लागू नहीं होता है वह है नागालैंड। भारतीय संविधान की छठी अनुसूची में से निम्न में से राज्यों में जनजाति क्षेत्रों पर प्रशासन से संबंधित है असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। जातियों या जनजातियों को अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति घोषित करने की शक्ति जिस संवैधानिक अधिकार में विहित है वो है राष्ट्रपति के पास है। अब भारत का महान्यायवादी देख लेते हैं। हाँ, भारत का सोलहवां महान्यायवादी नियुक्त किया गया किसको? आर वेंकट वेंकटरमणि को नियुक्त किया गया। भारत का सो सॉरी वह वह भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है तथा उसकी वही योग्यताएँ होनी चाहिए जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की होती है। या गुण किसमें है? भारत के महान्यायवादी के विषय में है। भारत में अटॉर्नी जनरल विधि सलाहकार होते हैं, वह होते हैं भारत सरकार के भारत सरकार का प्रथम विधिक प्रथम विधिक अधिकारी आ, समझा जाता है, महान्यायवादी को समझा जाता है। अब उसके बाद देखेंगे कि हम्म, समझा जाता है। भारत के अटॉर्नी जनरल विधि सलाहकार होते हैं भारत सरकार के। भारत सरकार का प्रथम विधिक अधिकारी समझा जाता है महान्यायवादी को। वह अपने पद त्याग वह अपना पद राष्ट्रपति के प्रसाद पर धारण करता है। भारत का महान्यायवादी होता है वो। राज्य का अधिवक्ता देख लेते हैं। देखते हैं वह जिसे संसद के दोनों सदनों में बोलने कार्य व अन्य कार्यवाहियों में सम्मिलित होने एवं किसी भी संसदीय समिति के सदस्य होने का अधिकार तो है, परंतु वोट करने का अधिकार नहीं प्राप्त, वो है भारत के महाधिवक्ता है। राज्य सरकार का कानूनी सलाहकार कौन होता है? महाधिवक्ता होता है। राज्य भा, भाषा एवं सेवाएँ और सेवाएँ देख लेते हैं संबंधित। हम्म, वो है भारतीय संविधान भारतीय संविधान की भाषा की आधिकारिक भाषा से जुड़े प्रावधानों को संसद संसद संशोधन कर सकती है अपने अपने कहते हैं सदस्यों के साधारण बहुमत द्वारा। भारत के संविधान में उल्लेखित भाषाओं के बारे में लिखित भाषाओं के बारे में है। बोडो संविधान की आठवीं अनुसूची का में स्वीकृति भाग है। भारतीय संविधान को राज्य की द्वितीय राजभाषा का दर्जा प्रदान है उत्तराखंड को। संविधान की आठवीं अनुसूची में सम्मिलित भाषाओं का अधिकार सर्वाधिक बोली जाती है बंगाली। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में मान्यता मान्य सरकारी भाषाओं की संख्या कितनी है? बाईस भाषाएँ हैं। भारतीय संविधान के तीन सौ चौवालीस के तहत प्रथम राजकीय भाषा आयोग का गठन किया गया उन्नीस सौ पचपन में बीजे खरे की अध्यक्षता में। अब देखते हैं गैर संवैधानिक निकाय कौन कौन सी। योजना आयोग एवं नीति आयोग। नीति आयोग के संचालन परिषद में संचालन परिषद में राज्य का प्रतिनिधित्व करता है मुख्यमंत्री करता है। कौन करता है? मुख्यमंत्री करता है। नीति आयोग द्वारा दिसंबर 2019 में जारी सतत विकास लक्ष्यों द्वारा भारत सूचकांक 2019-20 में जारी रिपोर्ट के अनुसार उत्तर प्रदेश को वर्गीकृत किया गया अच्छा प्रदर्शन परफॉर्मिंग वर्ग में। अशोक अशोक चंद्रा द्वारा भारत में आर्थिक मंत्रिपरिषद कहा गया योजना आयोग को। एक संवैधानिक संस्था है नीति आयोग है। भारत भारत में नीति आयोग की स्थापना जनवरी 2015 में की गई। एक संग एक संघीय मंत्रिपरिषद द्वारा पारित एक विशेष प्रस्ताव में केंद्र सरकार योजना आयोग द्वारा योजना आयोग द्वारा राज्य सरकारों के बीच समन्वयकर्ता का कार्य है राष्ट्रीय विकास परिषद का। हम देखेंगे कि संवैधानिक संस्था नहीं है योजना आयोग है। भारत भारत में योजना आयोग के अध्यक्ष है प्रधानमंत्री। एक संवैधानिक निकाय नहीं है योजना आयोग। योजना आयोग का अंत किया है नरेंद्र मोदी ने किया है। भारत में एक समय से एक समय के लिए योजना अवकाश की अधिकतम अवधि थी तीन वर्ष। एक संविधान का अंग नहीं है योजना आयोग। राष्ट्रीय विकास परिषद देखते हैं राष्ट्रीय विकास परिषद क्या है। राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन किया गया उन्नीस सौ बावन में। राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन हुआ उन्नीस सौ बावन में। राष्ट्रीय विकास परिषद का मुख्य संबंध होता है पंच पंचवर्षीय योजनाओं के अनुमोदन से संबंधित। राष्ट्रीय योजना राष्ट्रीय योजना की उन्नति का उन्नति पर चर्चा करना, राष्ट्रीय योजना के उद्देश्यों की प्राप्ति पर प्राप्ति के उपाय सुझाव सुझाव एवं राष्ट्रीय योजना तैयार करने हेतु दिशा निर्देश प्रदान किया प्रदान करने का कार्य है राष्ट्रीय विकास परिषद का है। अब है राष्ट्रीय एवं राज्य मानवाधिकार। यह एक संवैधानिक संस्था नहीं है, मानवाधिकार नहीं है। मानव मानव अधिकारों की अवधारणा का प्रमुख बल है मानव होने के नाते मानव गरिमा पर। राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग का अध्यक्ष होता है सेवानिवृत्त भारत का मुख्य न्यायाधीश होता है। अब केंद्र एवं राज्य सूचना आयोग के बारे में देख लेते हैं। सूचना का अधिकार से संबंधित सही कथन है या एक विधिक अधिकार है। लोकपाल तथा लोकायुक्त सर्वप्रथम लोका लोकायुक्त कार्यालय की स्थापना की गई कहाँ? महाराष्ट्र में की गई है। अब विभिन्न महत्वपूर्ण आयोग देख लेते हैं। सरकारी आयोग स्थापित किया गया था केंद्र राज्य संबंध की समीक्षा के लिए। अब देखे थे संविधान समीक्षा हेतु राष्ट्रीय आयोग का के अध्यक्ष थे न्यायमूर्ति वेंकटचलैया थे। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति के नियुक्ति में कार्यपालिका, विधायिका एवं मुख्यमंत्री न्यायाधीशों की भागीदारी की अनुशंसा की गई द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग के द्वारा में। राज्य निर्वाचन आयोग, वित्त आयोग एवं एवं पंचायत है संवैधानिक प्राधिकरण है। भारत के मानवाधिकार आयोग का गठन किया गया उन्नीस सौ तिरानवे में किया गया। प्रथम पिछड़ा वर्ग का आयोग कौन थे? काका कालेलकर साहब थे। अब है राजनीतिक गति, राजनीतिक गतिशीलता के बारे में देख लेते हैं। हाँ, तेलुगु देशम पार्टी उन्नीस सौ बयासी में आई, बहुजन समाज पार्टी उन्नीस सौ चौरासी में आई, समाजवादी पार्टी उन्नीस सौ बावन में आई, ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस उन्नीस सौ अट्ठानवे में आई। राजनीतिक दलों को संवैधानिक मान्यता प्रथम बार दी गई उन्नीस सौ पचासी में, उन्नीस सौ पचासी में दी गई। राजनीतिक दलों को प्रथम संवैधानिक मान्यता उन्नीस सौ पचासी में दी गई। भारत में कोई भी राजनीतिक दल राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त कर सकता है यदि वह राज्य स्तर पर दल है, कम से कम चार राज्यों में है। राजनीतिक राष्ट्रीय राष्ट्रीय राजनीतिक दल नहीं है तेलुगु देशम। किसी राजनीतिक दल को क्षेत्रीय दल के रूप में मान्यता दी जाती है यदि वह राज्य में या तो लोकसभा अथवा विधानसभा में चुनाव आठ परसेंट से प्राप्त करे। क्षेत्रीय राजनीतिक दल है अकाली दल है। लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा आधिकारिक तौर पर एक राजनीतिक दल व राजनीतिक दलों के गठबंधन को विपक्षों विपक्षों से मान्यता देने हेतु कम से कम से कम होना चाहिए पचपन सदस्य। केरल के प्रथम साम्यवादी राज्य सरकार का गठन किया गया 1957 में किया गया। अब दल परिवर्तन कानून देख लेते हैं। देखेंगे हम हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन का है, जम्मू एवं कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम दो उन्नीस दो हज़ार नौ का है, सती प्रथा निषेध अधिनियम उन्नीस सौ सत्तासी का है, हिंदू विवाह अधिनियम उन्नीस सौ पचपन का है। पहले विवाह अधिनियम पचपन में आएगा, फिर उसके बाद उत्तराधिकार अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन में आएगा। संविधान की अनुसूची में दल दल बदल विरोधी कानून के संबंध में कौन सा है? दसवीं अनुसूची है। दल बदल विरोधी अधिनियम जिस तिथि को पारित हुआ वह था पंद्रह जनवरी उन्नीस सौ पचासी को हुआ। एक दल बदल कानून निषेध में आच्छादित नहीं था किसी दल के साथ एक साथ पूर्ण पूर्ण दल बदल। भारतीय संविधान में दल बदल विरोधी कानून को रखा गया दसवीं अनुसूची में रखा गया है। विविध यानी कि मिसलेनियस में देखते हैं। वे अनुच्छेद वे अनुच्छेद जो भारत के मूल संविधान का अंग नहीं, अनुच्छेद इक्यावन एक और अनुच्छेद तीन सौ एक। भारत के देखेंगे भारत के राज्य या संघ राज्य क्षेत्र में 20 नवंबर 2022 तक सबसे अधिक बार राष्ट्रपति शासन लगा, कहाँ? मणिपुर में लगा। अब देखेंगे व्यक्ति और संबंधित संबद्धता देखेंगे। एम एस स्वामीनाथन हरित क्रांति से है, एल के झा आर्थिक प्रशासन सुधार से है, वर्गीस कुरियन दूध क्रांति से, मोरारजी देसाई बैंकों के सामाजिक नियंत्रण से संबंधित हैं। वह राज्य जो पश्चिमी वह राज्य जो पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद का सदस्य नहीं है वह है राजस्थान। भारतीय भारतीय संविधान के अनुच्छेद 20 का हिस्सा नहीं है यातना के विरुद्ध निषेध। भारत भारतीय संघ को सौदेबाजी का संघ कहा मैसेज जोन्स ने। भारत का भारत में न्यायिक सक्रियता संबंधित है जनहित याचिका से। भारत में जन जनमत के निर्माण का मुख्य तत्व है स्वतंत्र प्रेस। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय स्थापित है उन्नीस सौ पचासी में। गुजरात राज्य की पहली मुख्य मुख्य महिला मुख्यमंत्री बनी आनंदीबाई पटेल बनी। गुजरात गुजरात राज्य की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन बनी? आनंदीबाई पटेल बनी। हम्म, उसके बाद देखेंगे विश्वविद्यालय अनुदान आयोग का मुख्य मुख्यालय स्थित है कहाँ? नई दिल्ली में। कोठारी कमीशन संबंधित है शिक्षा से। फिर देखेंगे विश्वविद्यालय अनुदान विभाग का कार्य है विश्वविद्यालयों की वार्षिक परीक्षा का पर्यवेक्षण करना। हाँ, बिना बोझा के सीखना समिति के अध्यक्ष थे प्रोफेसर यश यशपाल। उसके बाद देखेंगे वह राज्य जिसमें ऐसे कानून बनाना प्रस्तावित है जिसमें नौकरशाहियों के बेहिसाब बेहिसाब परिसंपत्ति को जब्त किया था वह था राजस्थान। राज्य निर्वाचन आयोग, राज्य वित्तीय आयोग एवं जिला पंचायत संवैधानिक प्राधिकरण है। एक मूल अधिकार नहीं है संपत्ति का अधिकार। राज्यसभा रोक सकती है वित्तीय बिल, राज्यसभा रोक सकती है वित्तीय बिल को रोक सकती है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश अपने पद पर आसीन रहते हैं बासठ वर्ष की आयु तक। उस जिस राज, राजनीतिक दल को चार या अधिक राज्यों की मान्यता प्राप्त होती है वह राष्ट्रीय स्तर का होता है, राष्ट्रीय स्तर का दल हो जाता है। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं इसका निस्तारण कौन करता है? लोकसभा का अध्यक्ष करता है। अपराध जिसमें बिना वारंट गिरफ्तारी की जाता है संज्ञेय अपराध कहलाता है। अब उसके बाद देखेंगे कि दल तथा आंतरिक दल तथा आंतरिक चुनाव जो जो दल के जो दल के पदाधिकारियों के चयन हेतु समय समय पर उपयोग होता है वह आंतरिक दलीय लोकतंत्र होता है। अनु अनुपातिक प्रतिनिधित्व अनुपातिक प्रतिनिधित्व की अनुपातिक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था निर्वाचन निर्वाचन क्रिया प्रणाली के रूप में सुनिश्चित है। अल्पसंख्यकों के प्रतिनिधित्व को संवैधानिकतर संवैधानिकता अधिकार का अर्थ है वह शक्ति जो संविधान संविधान समाप्त नहीं है की जा सकती। भारत की भारत की मुख्य मुख्य भूमि सुधार का हिस्सा है बहुफसली योजना। असंगठित श्रमिक सामाजिक सुरक्षा अधिनियम पारित है 2008 में। बंधुआ मजदूरी उन्मूलन किया गया उन्नीस सौ छिहत्तर में। मत देने का अधिकार और निर्वाचित और निर्वाचन होने का अधिकार भारत में एक वैधानिक अधिकार है। राष्ट्रीय मताधिकार दिवस मनाया जाता है 25 जनवरी को। खाद्य मिलावट निवारण अधिनियम प्रथम बार लागू किया गया उन्नीस सौ चौवन में। अब उन्नीस सौ इकहत्तर में संशोधन महालेखा पर नियंत्रक के, के कर्तव्यों शक्तियों की सेवा स्थायी अधिनियम लेखांश और लेखा परीक्षक को पृथक करता है और सीएजी को लेखा की तैयारी के उत्तरदायित्व उत्तरदायित्व से मुक्त करता है। यह संशोधन किया गया कब? उन्नीस सौ छिहत्तर में किया गया। नालंदा परियोजना कार्यक्रम है अल्पसंख्यक मामले के मंत्रालय से उन्नीस सौ सड़सठ से उन्नीस सौ इकहत्तर के मध्य।
अधिकतम गठबंधन सरकार बनाने का रिकॉर्ड किसमें है? बिहार में है। उच्च या उच्चतम न्यायालय के प्रथम न्यायाधीश जिसने अपनी परिसंपत्ति को जनता के सामने स्वेच्छा से रखा न्याय न्यायमूर्ति के के कंत्र हैं। वह राष्ट्रवादी नेता जो 1925 में केंद्रीय विधानसभा का अध्यक्ष स्पीकर चुना गया, वल्लभ भाई पटेल को चुना गया। अब देखेंगे आप एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्यालय अवस्थित कहाँ? लंदन में। किसी देश की प्रधानमंत्री बनने वाली प्रथम महिला थी श्री श्रीमाओ भंडारनायक। किसी देश के प्रधानमंत्री बनने वाली प्रथम महिला क्या थी? श्रीमाओ भंडारनायक थी। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय स्थापित है हेग में। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों की कार्यावधि कितनी होती है? नौ वर्ष की होती है। संविधान संविधान के अंतर्राष्ट्रीय भारतीय संघ भारतीय संघ के राज्य विदेशी ऋण सीधे लेने की शक्ति है नहीं। अब फिर आधिकारिक दस्तावेज़ जो भारत से संबंधित है, श्वेत पत्र। व्यक्ति द्वारा हम्म, व्यक्ति द्वारा देय पूर्ण धनराशि संविधान द्वारा सीमित कर दी गई है, वो मरणोपरांत संपदा शुल्क 2000 ये है। हाँ, 2023 में गोरखाओं को ओबीसी का दर्जा मिला उत्तराखंड में। असंतुलित विकास, सांस्कृतिक पहचान खोने या भय का राजनीतिक वर्चस्व, ये सभी कारण हैं भारत में क्षेत्रवाद के। लड़कियों के लिए भारत में विवाह की अधिकतम विविध आयु कितनी है? अठारह वर्ष है। भारत में संविधान द्वारा 10 दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे में सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय द्वारा एक संयुक्त संयुक्त राष्ट्र के चार्टर द्वारा निषिद्ध किया गया जोखिम भरे जोखिम भरे उद्योगों में बाल बाल श्रम का उपयोग। धन विधेयक धन विधेयक में उपबंध में सम्मिलित नहीं किया गया है। जुर्माने या अर्थदंड से संबंधित उपबंध। भारत में न्यायिक सक्रियता संबंधित है जनहित याचिका से। 2014 the election the the gents India पुस्तक के लेखक है राजदीप सरदेसाई। पिछड़े वर्ग का नागरिक जिसे संबंधित पदों उसके संविधान में परिभाषा नहीं है। आर्थिक पिछड़े, आर्थिक दृष्टि से पिछड़े वर्ग। भारतीय संविधान है ना ही कठोर है ना ही लचीला है। भारत भारत में प्रथम साम्यवादी सरकार गठन कहाँ हुआ? केरल में 1957 में किया गया। भारत में संप्रभु हैं हम भारत के लोग। आईपीएल से संबंधित व्यक्ति न्यायाधीश भगवती। अब है पीआईएल सॉरी से न्यायमूर्ति भगवती। उच्चतम न्यायालय का वह निर्णय जिसमें सात न्यायाधीशों की पीठ द्वारा जनहितवाद की अवधारणा की व्याख्या की गई, वो थे एपी गुप्ता बनाम भारत संघ। उसके बाद।
हम्म, ये एक लास्ट पेज है, इसको कंप्लीट कर लेते हैं। संविधान का पूर्ण विश्वास एवं मान्यता अखंड लागू नहीं होता है नियमों के कृत्यों पे। जिस कार्यों को प्रत्यक्षता नहीं किया जा सकता उसे परोक्षता भी नहीं किया जा सकता। यह संबंधित कथन है आभासी विघटन के सिद्धांत का। प्रेस की, प्रेस को विधानमंडल की कार्यवाही को प्रकाशित करने का मूल अधिकार नहीं है, क्योंकि विधानमंडल का प्रत्येक सदन सभी अपनी कार्यवाहियों को संचालन का अनन्य स्वामी है। फिर देखेंगे भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जिसका उपयोग अभी तक नहीं किया गया है वह अनुच्छेद 360 का है। 1972 में प्रारंभ की गई रोजगार योजना सर्वप्रथम प्रारंभ की गई महाराष्ट्र, कहाँ की गई? महाराष्ट्र में। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, अनुदान आयोग, आयोग को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया कब? 1956 को। नए राज्य का गठन भारत अनुच्छेद 3 में लिखा हुआ है। नागरिकता अनुच्छेद सॉरी भाग 2 में है। मौलिक अधिकार जो है भाग 3 में है। प्रशासनिक अधिकरण की स्थापना 223 ए में है। फिर देखेंगे भारत का उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सदस्य होता है। भारत का नियंत्रक महालेखा परीक्षक, लेखा परीक्षक लोक लेखा समिति का होता है। भारत का महाधिवक्ता लोक उपक्रम समिति का होता है। भारत का म्यान, भारत का महान्यायवादी देखेंगे, ये देखेंगे लोकसभा की बैठक में भाग लेता है। भारत के राष्ट्रपति निर्वाचन मंडल द्वारा नियुक्त होते हैं। भारत के राज्यपाल राष्ट्रपति द्वारा, भारत के मुख्यमंत्री राज्यपाल द्वारा नियुक्त होते हैं। भारत के उपराष्ट्रपति सांसदों द्वारा निर्वाचित होते हैं। वित्त आयोग 280, भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक दो सौ एक, सॉरी, एक सौ अड़तालीस, संघ लोक सेवा आयोग सौ तीन सौ पंद्रह, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति और जनजाति आयोग 338। अब है मौलिक कर्तव्य संविधान का, संविधान का बयालीसवां संविधान संशोधन द्वारा लाया गया था। अब संविधान मौलिक अधिकार में संशोधन कर सकती है केशवानंद भारती केस। मूल ढांचे का, का सिद्धांत मिलर मिलर्स केस में है। इंसानों की अनैतिक व्यापक व्यापार का निषेध संविधान के अनुच्छेद 23 में किया गया है। एक इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन अधिकतम रिकॉर्ड कर सकती है 3840 वोट। भारतीय संविधान का वह संशोधन जो मंत्रिमंडल, मंत्रिमंडल के आकार पर अंकुश लगाता है, संशोधन 91, जिसमें 15% फिक्स कर दी गई थी। वह संवैधानिक संशोधन जिसके द्वारा भारतीय संविधान में नवा अध्याय जोड़ा गया वह था कौन सा? 73वां संविधान संशोधन था। तो इस तरह हमने पॉलिटी के सेक्शन को, पूरी पॉलिटी को हमने एक मैराथन क्लास में कंप्लीट कर दिया है। अब हम अगले वीडियो के तौर पे जो मिलेंगे हम देखेंगे प्रायोरिटी हमने क्या देखेंगे अगले वीडियो में। हमें लग रहा है हमें देख लेना चाहिए इकोलॉजी और इन्वायरमेंट को देख लेना चाहिए। तो चलिए ये वीडियो यहीं समाप्त करते हैं, लेकिन आप लोग वीडियो ज़रूर देखिएगा, एक बार नॉर्मल स्पीड पे देखिएगा, उसके बाद तो चाहे आप स्पीड बढ़ा के दे सकते हैं। चलिए ये वीडियो यहीं समाप्त करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो लाइक करिए और अपना सुझाव देने के लिए कमेंट भी करिए। धन्यवाद।